तो सर कितने मार्क्स का चैप्टर आएगा ये? टेन मार्क्स का, ठीक है। और जितने कम मार्क्स का है ये टेन मार्क्स, ट्वेल्थ के हिसाब से तो लगेगा बहुत ज़्यादा नंबर का, लेकिन ग्रेजुएशन के हिसाब से कम मार्क्स का ही है, तो ये चैप्टर हार्डली दो से तीन दिन में खत्म हो जाएगा। मैक्सिमम थ्री डेज में सारे क्वेश्चंस करके खत्म कर देंगे। अब inventory का मतलब क्या है सर? inventory का मतलब है आपका स्टॉक। inventory का मतलब है दैट इज स्टॉक। और सर स्टॉक का मैनेज करना, मैनेज करना स्टॉक का बहुत इंपॉर्टेंट रहता है। अगर आपने स्टॉक को मैनेज नहीं किया तो आपका बिजनेस लॉस में भी जा सकता है। जैसे मान लेते हैं, सिंपल सी बात, केमिस्ट की दुकान की बात करते हैं हम। केमिस्ट की जो सबसे मेडिसिन की बात होती है एक्सपायरी, और हर एक प्रोडक्ट की तो वैसे एक्सपायरी की होती है। तो अगर मान लेते हैं कि हम गुड्स को खरीदते हैं, पुराने वाले माल को मैंने क्या करा, पुराने वाले माल को पीछे रखा और नए वाले माल को आगे रखा, और मैंने क्या करा, पुराने वाले माल को पीछे ही रहने दिया, आगे वाला माल सारा बेचते गए बेचते गए बेचते गए। लास्ट में पता चला कुछ सालों के बाद यार ये तो सारा क्या हो गया, खराब हो गया। यानी आपने अपनी inventory ठीक से मैनेज नहीं करी। आप दुकान पे बैठे हो और आपको यही नहीं पता कि आपके दुकान के अंदर सामान है भी या नहीं है। कस्टमर आता है, आप ढूंढते हो, नहीं मिला, कस्टमर वापस चला गया। आपके बिजनेस का गुडविल हो गई खराब कि भाई जब स्टॉक ही नहीं है यार, दुकानदार के पास सामान ही नहीं रहता, क्या करेंगे जाके। आपके पास देखा जाए इसी के साथ साथ मान लिया जाए कुछ ऐसे प्रोडक्ट भी हो सकते हैं जो कि आपके पास है तो, लेकिन आपको मिल नहीं रहे दुकान के अंदर, फिर भी आपने कस्टमर को वापस कर दिया, तब भी आपका बिजनेस लॉस में जा सकता है। और इन सभी का बचने का एक ही तरीका है कि आप अपने स्टॉक यानी जो परचेज सामान करते हो उस स्टॉक को अच्छे से मेंटेन करो। हर बिजनेस के अंदर एक चेन होता है मल्टीपल। क्या चेन होता है सर बिजनेस के अंदर, वो देखिए। सबसे पहले आपका होता है एक दुकान जो अपफ्रंट किसके सामने होता है, कस्टमर के सामने। किसके सामने होता है आपका? कस्टमर के सामने, यानी कस्टमर दुकान पे जाएगा। कस्टमर से जो दुकान होता है इनका, हर दुकान का एक होता है गोडाउन।
गोडाउन होता है। अब जो यहाँ से सामान यहाँ पे जाता है ना, इस गोडाउन से यहाँ पे जाता है, यही होता है हमारा नॉर्मली, भाई गोडाउन में पड़ा हुआ है लिया, क्योंकि हम सारा सामान यहाँ पे रख नहीं सकते। क्या स्पेस की प्रॉब्लम, और क्या सर सामान वेस्ट हो सकता है यहाँ पे, गोडाउन में सिक्योर्ड है थोड़ा। और ये सामान किससे खरीदते हैं सर? ये सामान खरीदते हैं किसी ना किसी, मान लेते हैं मैन्युफैक्चरर से। तो सर हमें जो inventory है, इस inventory को जब हम मैनेज करते हैं तो मैनेज करने के लिए हमें एक रजिस्टर मेंटेन करना होता है। और सर जो रजिस्टर हम मेंटेन करेंगे, जैसे स्कूल के अंदर आपके अटेंडेंस के लिए एक रजिस्टर मेंटेन करते थे, उस रजिस्टर को क्या बोलते थे हम? Attendance register. आप ट्यूशन के अंदर अलग रजिस्टर मेंटेन करते थे और घर के अंदर अलग रजिस्टर मेंटेन करते थे। कुछ क्लास वर्क के रजिस्टर है, कुछ होम वर्क के रजिस्टर। सेम इस स्टॉक को भी रजिस्टर मेंटेन करा जाता है, उसको बोला जाता है that is store ledger. Ledger का मतलब होता क्या है? लेजर का मतलब रजिस्टर से है। लेजर का मतलब बिल्कुल भी ऐसा नहीं समझना कि ये वाला लेजर की बात चल रहा है, ये लेजर नहीं है। लेजर का मतलब सिर्फ और सिर्फ रजिस्टर है और स्टोर लेजर मेंटेन किया जाएगा। सर जो स्टोर लेजर मेंटेन किया जाएगा हमारा, इस स्टोर लेजर की मेंटेन की बात करें तो कौन करेगा स्टोर लेजर को मेंटेन? दैट इज आपका ये करेगा स्टोर लेजर का मेंटेन, दैट इज गोडाउन वाले। आपको कोई भी सामान लेना होगा, आप फट से फोन करोगे, यहाँ पे आपका एक पर्सन बैठा होगा जिसको बोला जाता है स्टोर कीपर, जिसको बोला जाता है स्टोर कीपर, जो कि गोडाउन में बैठा है। कोई सामान लेने आया, आपकी दुकान में सामान नहीं है, आपने फट से फोन किया, भाई एक काम करिए सामान चेक करके बता है या नहीं है। वो बताएगा है, ठीक है भेज दे। ये यहाँ से इसको सामान देगा। किसको सामान देगा सर? ये ये गोडाउन देगा, कस्टमर को नहीं, दुकान को देगा। दुकान फिर कस्टमर को देगा। तो जब ये यहाँ से यहाँ सामान देगा तो इसको बेचा तो नहीं है ना इसने, तो हम यहाँ पे इसके लिए वर्ड यूज करेंगे। इसने क्या कर दिया, इशू। ठीक है, तो इशू का मतलब मैंने बेचा नहीं है, मैंने भाई सामने से आया मेरे पास शोरूम से, मालिक ने हुक्म किया कि भाई मेरे को सामान भेज दो और मैंने भेज दिया।
कहना है सर गोडाउन ट्रेडिंग में जाता है या प्रॉफिट एंड लॉस? अभी हम प्रॉफिट एंड लॉस मतलब ट्रेडिंग की बात नहीं कर रहे हैं, गोडाउन रेंट वैसे ट्रेडिंग का पार्ट होता है। और यहाँ से यहाँ सामान आएगा तो इसने परचेज नहीं किया होगा, इसने रिसीव किया होगा, क्योंकि परचेज करने का अधिकार तो ऑनर को होता है। गोडाउन तो क्या होता है, सामान आया ठीक है भाई रख दे, सामान गया ठीक है भाई तू ले जा सामान। और जब सामान आता है तो आपने देखा होगा जनरली ट्रक आएगा, ट्रक से फिर सामान गोडाउन में उतरेगा, फिर गोडाउन से ये एक थोड़ा सा माइंड में एक इमेजिन करो कि हाँ भाई गोडाउन में सामान आ रहा है, तो हमें किसके लिए अकाउंटिंग करना है, इस गोडाउन के लिए। और गोडाउन वाले अकाउंटिंग करेंगे, कहाँ अकाउंटिंग करेंगे, दैट इज स्टोर लेजर में। अब गोडाउन वाले दो तरीके के हो सकते हैं। जो हमारा गोडाउन वाला है यानी जो स्टोर लेजर बनाया जाएगा, लेजर दो तरीके के हो सकते हैं सर। सर स्टोर लेजर दो तरीके के, बिल्कुल। एक हो सकता है पीरियोडिकल, एक हो सकता है पीरियोडिकल, एक हो सकता है परपेचुअल। सर पीरियोडिकल क्या होता है और परपेचुअल क्या होता है? पीरियोडिकल का मतलब होता है कि भैया वहाँ पे हफ्ते में एक दिन एंट्री करेंगे, मतलब सामान आ गया ठीक है भाई, एक हफ्ते में बहुत कम सामान आता है तो एक दिन बैठ के सारे रजिस्टर में एंट्री कर देते हैं। यानी यहाँ पे हो सकता है टाइम के अकॉर्डिंग, यानी हो सकता है वीकली, हो सकता है आपका मंथली, ऐसे एंट्री करेंगे, हो सकता है तीन दिन बाद। परपेचुअल का मतलब होता है रोजाना, रोजाना मतलब रेगुलर। सामान आया, जो गोडाउन के अंदर बंदा बैठा हुआ है, भाई रखो कितने डब्बे ये आगे, वो लिखता रहेगा रखवाता रहेगा, लिखता रहेगा रखवाता रहेगा, वो परपेचुअल हो गया। तो आपके हिसाब से बेस्ट कौन सा है, परपेचुअल बेस्ट है या फिर पीरियोडिकल? तो बेस्ट परपेचुअल है, एक्यूरेसी वहाँ पे ज्यादा होता है। तो हमारे एग्जाम के अंदर जो स्टोर लेजर बोला जाएगा वो किसी से भी पूछा जा सकता है, तो हमें बनाना कौन सा है, परपेचुअल। पहले तो आपको थीम पता होना चाहिए, भैया ये चैप्टर बना क्यों है, चैप्टर सीख क्यों रहे हैं, कहाँ से आया नहीं आया।
तो गोडाउन के अंदर जो स्टोर कीपर बैठा होता है वो एक रजिस्टर मेंटेन करने वाला है। वो रजिस्टर कैसे मेंटेन होता है वो हम करेंगे और हम सीखेंगे, ताकि फ्यूचर में आपकी जॉब कहीं गोडाउन या कहीं रजिस्टर मेंटेन करने में लगता है तो वहाँ पे किस तरीके से आप उस रजिस्टर को मेंटेन करोगे आपको पता होना चाहिए। और उसके अंदर भी दो टाइप हैं, या तो आप पीरियोडिकल रजिस्टर को मेंटेन करोगे फ्यूचर में या फिर कैसे करोगे परपेचुअल। तो हम पहले परपेचुअल वाले पॉइंट को पढ़ेंगे, फिर पीरियोडिकल वाले पॉइंट को पढ़ेंगे। तो अगर हम बात करते हैं perpetual inventory system, perpetual inventory, इसको करने के हमारे पास तीन मेथड्स हैं। हालाँकि वैसे ज्यादा मेथड्स हैं लेकिन पॉपुलर मेथड तीन हैं जो कि आपको सीखना होगा। एक होगा हमारा last in last out, last in and last out method. जैसे आपको एक तारीख को सामान आया, दो तारीख को सामान आया, तीन तारीख को सामान आया, ठीक है, तीन दिन आपके पास सामान आया। अब आप तीन तारीख को खड़े हो, तीन तारीख वाले दिन पे हो, तो सबसे लास्ट में कौन सा सामान आया? सबसे लास्ट में कौन सा सामान आया? मैंने last in last out, last in last out नहीं है, लास्ट इन फर्स्ट आउट। पहले फर्स्ट आउट करते हैं, फर्स्ट आउट। सबसे लास्ट में कौन सा सामान आया? ये वाला सामान आया। अगर मेरे पास ऑफिस से ऑर्डर आता है कि भाई एक काम कर तू सामान भिजवा दे, तो मेरे पास तीन सामान है, एक इस दिन भी सामान पड़ा हुआ है, इस दिन भी सामान पड़ा हुआ है, इस डेट पे भी सामान पड़ा हुआ है। तो लास्ट इन, सबसे लास्ट में तीनों डेट में से एक तारीख, दो तारीख, तीन तारीख, तो हम तीन तारीख पे हैं, तो सबसे लास्ट वाली डेट कौन सी है? तीन तारीख। इसको सबसे पहले भेज दो, फर्स्ट आउट मतलब इसको भेज दो। यानी एक तरीके से मैं कहूँ तो इस मेथड के हिसाब से न्यू वाला जो हमारा सामान होता है, न्यू वाला जो हमारा गुड्स होगा, उसको पहले हमें सेंड करना है, है ना? यही हुआ इसका मतलब।
बहुत सारे ऐसे प्रोडक्ट होते हैं ना जो कि जितना पुराना होता है उतना महंगा हो जाता है। बहुत सारे ऐसे प्रोडक्ट होते हैं और बहुत सारे ऐसे प्रोडक्ट होते हैं नए वाला हमारा महंगा होता है, पुराने वाला सस्ता होता है। जनरली हमने ये देखा है पुराना सामान सस्ता मिलता है। लेकिन कुछ एक प्रोडक्ट हमारा, जैसे मैं सिंपल सा एग्जांपल लूं तो वाइन की बात करते हैं, दारू की बात करते हैं, तो वाइन के अंदर क्या मानना है कि जितना ज्यादा पुराना होगा उतना महंगा होगा। तो दुकानदार क्या चाहेगा कि भाई पुरानी वाली रहने दे, इसे महंगा करके बेचेंगे, नई वाली को पहले बेचते हैं। और इस मेथड को हम एक पॉपुलर नाम से, शॉर्ट फॉर्म नाम से जानते हैं, दैट इज लीफो। लीफो। और एग्जाम में भी आपने, आपको लीफो ही बोला जाएगा। यानी आप अपने रजिस्टर को मेंटेन करिए, किसके अकॉर्डिंग मेंटेन करिए सर? लीफो के अकॉर्डिंग अपने रजिस्टर को आप मेंटेन करके दिखाइए, लीफो के अकॉर्डिंग। लीफो मतलब लास्ट इन लास्ट आउट, मतलब नए वाला माल पहले भेज दो शोरूम में, पुराने वाले को हम बाद में भेजेंगे। दूसरा मेथड आ जाता है इसके अंदर, that is first in first out. आपके सामने डेट है, जैसे एक तारीख, दो तारीख, तीन तारीख, एक फरवरी, दो फरवरी, तीन फरवरी। अब आप इस डेट पे खड़े हो तो तीन तारीख को और एक तारीख में सबसे पहले कौन सा माल आया हमारा गोडाउन में? एक तारीख वाला सबसे पहले आया, सबसे पहले आया एक तारीख वाला। तो जो फर्स्ट इन है उसको पहले बेचो। यानी इस केस के अंदर होगा क्या, पुराने माल को पहले बेचा जाए, बेचा जाए यानी भेजा जाए, यानी ओल्ड गुड्स को फर्स्ट। मैं सोल्ड वर्ड यहां पे लगा देता हूं क्योंकि हमारे दिमाग में थोड़ा चलता है, जल्दी समझ में आता है। पुराने माल को पहले बेचो, बाकी बाकायदा बाकी ये सोल्ड नहीं होगा, ये इश्यू होगा। मैंने समझाया था क्योंकि हम गोडाउन से शोरूम को भेजेंगे। ये कब होता है? ये नॉर्मली हर जगह ही होता है। मिल्क के प्रोडक्ट में देख लो, दूध वाले क्या करते हैं मदर डेयरी के अंदर, जैसे मैं देखता हूँ कि सुबह में या इवनिंग में जो वो मदर डेयरी के अंदर मिल्क आता है या मॉर्निंग में आता है, वो सबसे पहले क्या करते हैं कि वो पुराने वाले बेचेंगे और नए वाले को अंदर रखेंगे। यानी जो पहले सुबह वाला कोई दूध की थैली अगर बची हुई है, दूध का कोई पैकेट बचा हुआ है सुबह मॉर्निंग वाला, तो हम क्या करेंगे भैया पहले उसको शाम को बेच दो और जो शाम को आएगा उसे रख लेंगे, कल सुबह बेचेंगे क्योंकि वो खराब हो जाएगा।
तो कुछ बिजनेसमैन इस तरीके से रजिस्टर मेंटेन करते हैं, तो आपको तो हर हिसाब से आना चाहिए। कुछ बिजनेसमैन बोलते हैं, और ऐसा पता है क्यों हो रहा है, क्योंकि हर दिन रेट बदल जाता है। ऐसा हो सकता है कि एक तारीख को दूध का भाव था दस रुपए लीटर, और ऐसा हो सकता है कि तीन तारीख को भाव हो गया बारह रुपए लीटर। कई बार आप जाते होगे, कल तो मैंने इतने का लिया था, आज इतने का हो गया। तो डेली बेसिस पे आप सब्जी की बात कर लेते हैं, सब्जी तो डेली रेट चेंज हो जाता है। तो हमारा रेट का बड़ा पंगा आता है इसके अंदर। तीसरा हमारा है weighted average, weighted average, weighted average method. इसका कोई शॉर्ट फॉर्म नेम नहीं है, इसका है दैट इज फीफो। तो आपने बुक में भी देखेंगे ना, यूनिट में तो यही नाम लिखा होगा इन्वेंट्री के बाद, LIFO and FIFO and weighted average. और इस सारी बातों को सिखाया जाता है as per A S two, accounting standard two इन बातों को गवर्न करता है। तो इस चैप्टर के साथ हमारा एक अकाउंटिंग स्टैंडर्ड भी हो जाता है, that is accounting standard two. और हम क्या सीख रहे हैं सर, अपना स्टोर लेजर बनाना यानी रजिस्टर मेंटेन करना। रजिस्टर मेंटेन करने के दो तरीके हैं, या हो सकता है पीरियोडिकल हो या हो सकता है कैसे हो, परपेचुअल हो। अगर हम बात करें पीरियोडिकल का, हम बाद में करेंगे, पहले परपेचुअल का कर लेते हैं। तो परपेचुअल भी रजिस्टर मेंटेन करने के कितने तरीके हैं, तीन। हो सकता है लीफो, फीफो या वेटेड एवरेज। लीफो में नए वाला माल बेचना है, फीफो में पुराने वाला माल बेचना है। वेटेड एवरेज के अंदर हमें ना तो नया ना तो पुराना, हम मिक्स करके बेचेंगे। और मिक्स करके वो बेचते हैं जिनका रेट बहुत जल्दी फ्लक्चुएट हो जाता है। जैसे कि स्टॉक मार्केट के अंदर शेयर्स वगैरह जो बेचे जाते हैं वो वेटेड एवरेज पे बेचे जाते हैं, मतलब कि एवरेज निकलता है एक रेट। जैसे मान लेते हैं सुबह मैंने, अ, दस रुपए किलो मान लेते हैं प्याज खरीदा, फिर दोपहर में मैंने बारह रुपए किलो प्याज खरीदा और मुझे शाम को बेचना है। तो ना तो ऐसा तो नहीं है कि मैं एक घंटे दस रुपए किलो बेच दूँ और फिर बाकी के घंटे बारह रुपए किलो बेचूँगा। तो मैं एक एवरेज प्राइस निकाल लूँगा, यार मेरे को जो प्राइस पड़ा ना दस और बारह बाईस यानी ग्यारह रुपए का हिसाब से पड़ा, तो मैं ग्यारह रुपए के हिसाब से बेचूँगा। तो दैट इज वेटेड एवरेज, समझे। तो हम तीनों मेथड देखेंगे। इसमें मेजरली जिस बच्चे को फॉर्मेट समझ में आ गया, और फॉर्मेट सभी को समझ में आ जाता है, जिस बच्चे को फॉर्मेट समझ में आ गया उसके लिए कोई बड़ी बात नहीं है इस चैप्टर में। मैंने कहा ये दो से तीन दिन, और लास्ट सेशन में मैंने कराया था तो एक ही दिन में खत्म हो गया था, तीन घंटे के अंदर चैप्टर। तो दो से तीन दिन लगना है।
आ, कृष्णा का कहना है sir trading account profit and loss, sir godown trading में जा रहा है प्रॉफिट एंड लॉस में, गोडाउन रेंट जो है वो ट्रेडिंग में जाएगा, ये पुरानी चीजें हैं। यहाँ तक सभी बच्चों को सारी चीजें समझ में आ रहा है। अब देखते हैं आगे सर इसका करने का क्या फॉर्मेट होगा, रजिस्टर किस तरीके से बनेगा। क्वेश्चन तो हम बाद में देखेंगे, मैं साथ के साथ अपना ही एक क्वेश्चन बना लेता हूं और मैं करता जाऊंगा। इस क्वेश्चन को करने के बाद थोड़ा अकाउंटिंग इक्वेशन याद आ जाता है। देखिए डेट, पर्टिकुलर, इसके बाद यहाँ पे आएगा रिसीव। अब रिसीव जब करोगे तो वहां डिटेलिंग होनी बहुत जरूरी है। सर क्या-क्या डिटेलिंग होनी चाहिए रिसीव में? रिसीव में तीन डिटेलिंग होनी जरूरी है। इसका कलर चेंज कर, पहले ठीक था। सर आपके पास क्वांटिटी होना जरूरी है कि कितने क्वांटिटी, आपको रेट पता होना चाहिए और टोटल कितने का रिसीव हुआ। दस किलो सामान दस रुपए के रेट से, तो टोटल दस रुपए, दस के हिसाब से सौ रुपए का सामान आया, ठीक है। इसके बाद यहां लिखेंगे इशू। अब इशू के अंदर भी सेम तीन कॉलम बन जाएंगे। कौन कौन से तीन कॉलम? सर क्वांटिटी कितने आपने दिए, किस रेट के दिए और क्या आपका टोटल रुपीस का गया। अब लास्ट में आएगा दैट इज बैलेंस।
बैलेंस में भी तीनों डिटेल देनी पड़ेगी आपको कि भैया क्वांटिटी कितने बचे, किस रेट वाले क्वांटिटी के टोटल कितने बचे, यानी क्वांटिटी, रेट एंड टोटल। आपका आंसर एग्जामिनर ये पूछेगा फाइनली। अब मैं एक क्वेश्चन कर लेता हूं, और जो मैं ये क्वेश्चन कर रहा हूं यहाँ पे ऊपर लिख रहा हूं मैं स्टोर लेजर, और दैट इज मैं कर लेता हूं, चलो मान लो फीफो से कर लेते हैं, फीफो। ऐसे तो कोई भी कर सकते थे लेकिन मैंने फीफो ले लिया। फीफो का मतलब जो पहले आया था पुराने वाले माल को बेच दो, ठीक है। तो सबसे पहले मैं सारी बातें यहाँ पे लिखता जाऊंगा और उससे करता जाऊंगा। मान लेते हैं मैंने एक जनवरी को, एक एक को, मान लो एक एक को मैंने रिसीव किया सौ क्वांटिटी रिसीव किया पांच रुपए के हिसाब से, दैट इज पांच सौ। सौ क्वांटिटी रिसीव किया हंड्रेड, तो इस दिन मैंने कुछ भी इशू नहीं किया, तो मेरे पास सामान जो बचा हंड्रेड क्वांटिटी बचा पांच रुपए के हिसाब से पांच सौ। समझ में आया यहाँ तक? फिर से दो तारीख को मैंने फिर से रिसीव किया, दैट इज मैंने तीन सौ क्वांटिटी रिसीव किया, दैट इज छह रुपए के हिसाब से अब अठारह सौ। यहाँ पे कुछ भी नहीं है। अब यहाँ पे मेरे पास दो तरीके के वैरायटी हो गए, सौ क्वांटिटी पांच वाले और तीन सौ क्वांटिटी छह वाले, यानी पांच सौ और ये अठारह सौ। मिक्स नहीं करना आपने। क्वेश्चन मैं अपनी हिसाब से बोलता जा रहा हूं, लिखता जा रहा हूं। तीन तारीख को, तीन तारीख को तीन एक को अगेन मैंने रिसीव किया पांच सौ क्वांटिटी चार रुपए के हिसाब से, दैट इज दो हजार खाली। और अब मेरे पास तीन तरीके के वैरायटी हो गए, सौ वाले भी हैं, तीन सौ वाले भी और पांच सौ वाले। ये है पांच वाला, ये छह वाला, ये चार वाला, ये पांच सौ, अठारह सौ और दो हजार, है ना।
अब चलिए हम चार तारीख को हमने इशू कर दिए, और जो इशू किए ना चार तारीख को हमने यहाँ ब्रैकेट कर दिया मैंने, चार तारीख को मैंने इशू किए आठ सौ क्वांटिटी, आठ सौ यूनिट। अब हमारा चूँकि है कौन सा मेथड, फीफो, तो अब हमारे पास तीन तरीके के यूनिट हैं, ठीक है, तीन तरीके का यूनिट है हमारे पास। तो तीन तरीके के यूनिट में हमें कितने यूनिट बेचने हैं, आठ सौ। तो हमें सबसे पहले ये वाला यूनिट निकालना है कि ये वाला कि ये वाला, अब हमें फैसला करना होगा। सबसे पहले पहले वाला निकालेंगे, यानी हम जब इशू करेंगे तो पहले हमें सौ यूनिट इशू करना पड़ेगा पांच वाला, लेकिन हमें तो बेचने आठ सौ हैं। तो अब मुझे बताइए अब कौन सा बेचना पड़ेगा, तीन सौ यूनिट और ये छह वाला, लेकिन अब भी आठ सौ नहीं हुए, अब मुझे चार सौ और बेचने पड़ेंगे इसमें से, तभी तो आठ सौ बनेंगे। तो अब बताओ चार सौ कौन से वाला होगा, चार वाला। तो इशू की बात करें तो पाँच सौ, अठारह सौ और सोलह सौ। अब हमारे पास बचा क्या है बताइए, हमारे पास अब टोटल में से कितने बचे हैं, सिर्फ सौ ही बचे हैं, और वो भी कौन से रुपए वाले, चार वाले, डेट दैट इज फोर हंड्रेड। अब जब इशू किया है हमने, कितने यूनिट इशू किए, आठ सौ, तो आठ सौ में से आपके पास नौ सौ यूनिट पड़े हुए हैं टोटल के फॉर्म में। तो आठ सौ में से फीफो मेथड है तो पुराने वाला पहले बेचो, तो पुराने वाला बेच दिया तो भाई सौ ही हुए। और जरूरत है हमें सात सौ का, तो अब अगला तो तीन सौ है तो तीन सौ बेच दिए तो चार सौ हो गए। और जरूरत कितने की पड़ेगी हमें, तो चार सौ अब एक यही तो बचा होगा हमारे पास, इसमें से चार सौ बेच दिए, तो इस तरीके से बेच दिए। अब हमारे पास जब इसमें से चार सौ बेचे गए तो मतलब यहाँ पे सौ यूनिट ही तो बचे हैं, तो सौ यूनिट ये बचे हैं। समझ रहे हो बात को। अब हमने पांच तारीख को मान लिया जाए, पांच एक को फिर हमने रिसीव कर लिया, मान लेते हैं छह सौ यूनिट पांच रुपए के हिसाब से, दैट इज तीन हजार। अब यहाँ पे आ गए सौ रुपए और चार वाला है और छह सौ पांच वाला है, दैट इज हमारे पास बच गए तीन हजार। इससे मुश्किल है ही नहीं है सवाल, अगर आपको इतना समझ में आ रहा है बस। और ये सवाल दस नंबर का पूछा जाता है। इस सवाल के अंदर जो भी मैं मानता हूं जस्ट एक फॉर्मेटिंग है, और फॉर्मेटिंग से ज्यादा कुछ नहीं है इस सवाल के अंदर। एक बार समझने के बाद हर बच्चा कर लेता है इस सवाल को। जब बच्चा कोई लास्ट टाइम पे आता है ना मेरे पास के सर कुछ पास होने के लिए बता दो, दस बारह नंबर ये करे ये करे, तो मैं बोलता हूँ पहले तो ये कर लो क्योंकि जल्दी हो जाएगा ये।
अब मान लेते हैं कि छह तारीख को, छह एक को, आपको डेट भी स्पेसिफिक ध्यान रखना है, छह तारीख को आपने इशू कर दी। सपोज करो आपने पचास यूनिट इशू किए, अगर आपने पचास यूनिट इशू किए हैं तो आप फीफो के अकॉर्डिंग 600 में से 50 यूनिट निकालोगे या 100 में से 50 यूनिट निकालोगे? 100 में से निकालोगे ना, तो 100 में से 50 यूनिट निकाला तो 50 इंटू में 4 यानी 200 के यूनिट निकल गए। अब बैलेंस जो बचा, अब 50 बच गए 4 वाले और 600 बच गए 5 वाले, यानी हमारे पास 200 और 3000 बच गए। सात तारीख को मान लेते हैं अगेन इशू किया हमने 350 यूनिट, तो जब मैं सात तारीख को अगेन इशू करूंगा 350 यूनिट, तो अब मुझे बताइए कैसे कैसे करा जाएगा। 600 में से डायरेक्ट 350 निकाल लें या फिर हम पहले 50 निकलेगा, है ना, पहले 50 निकला चार वाला, अब 600 में से कितने निकालेंगे 300, दैट इज पांच वाला, तो ये 200 और ये 1500। अब मेरे पास जो बचा वो 300 यूनिट बचा पांच वाला 1500। जितने बच्चे लाइव देख रहे हैं सभी बता दें, क्या आपको अभी तक के पॉइंट में कोई दिक्कत है तो आप पूछ सकते हो। यानी आप लीफो या फीफो की बात देखें, अगर आप लीफो या फीफो की बात देखो तो वो पता है कहाँ पे नजर आता है, सिर्फ सिर्फ और सिर्फ वो नजर आता है इशू के टाइम पे। रिसीव करते जाओ और ऐड करते जाओ, लेकिन जब इशू करते हो तभी इंपैक्ट दिखता है उसका। तो अब हमसे पूछा जा सकता है क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर वन कि आप बताइए क्लोजिंग स्टॉक का वैल्यू क्या है। तो जवाब है सर क्लोजिंग स्टॉक का वैल्यू कितना है, 1500। जो सामान बेचा है वो कित, जो सामान आपने इशू किया है उसकी टोटल वैल्यू क्या है, तो इस टोटल वाले कॉलम को टोटल करके बता सकते हैं। ठीक है, बस आपका क्वेश्चन इतना ही पूछा जाएगा, इससे ज्यादा नहीं पूछा जाएगा। हाँ, डेट्स बढ़ जाएंगे उसके अंदर। पहले यहां तक बताइए, जितने भी लाइव क्लास में बच्चे हैं फटाफट से बता दीजिए समझ में आया या नहीं आया, कितना आया कितना गया, सारी बातें बता दो जल्दी से कमेंट में, फिर हम आगे चले नहीं तो।
सर लीफो फॉर्मेट वही सेम है, बिल्कुल लीफो हो चाहे फीफो हो चाहे वेटेड एवरेज हो, फॉर्मेट तीनों में सेम है। I am Anshika, I am new student. Anshika कोई बात नहीं, इस चैप्टर का पिछले चैप्टर से लेना देना नहीं है। अगर आप स्टार्टिंग से ज्वाइन हो आज की क्लास में तो डेफिनेटली आपको समझ में आएगा ये चैप्टर। बताइए किसी बच्चे का डाउट, बताएँ फटाफट doubt. I don't know nothing about syllabus. आपके फोल्डर में मैंने डाला हुआ है कि सिलेबस में क्या-क्या है। आपके 5 यूनिट है। फर्स्ट यूनिट थ्योरी का है, सेकंड यूनिट आपका प्रैक्टिकल है, थर्ड यूनिट भी प्रैक्टिकल है, फोर्थ यूनिट भी प्रैक्टिकल है और लास्ट वन इज कंप्यूटर, वो भी आपका थ्योरी है और उसमें से कुछ एक कंप्यूटर के कंपोनेंट पूछे जाते हैं। आप वीडियो के कंटेंट में जाएँगे मिल जाएगा। बिल्कुल कोर्स के बारे में भी बता देंगे आपको सारा ना, वीडियो आप कंटेंट में जाके देखिएगा, ईच एंड एवरीथिंग को एक्सप्लेन किया हुआ है। बाकी आपकी क्लासेस टीटीएस में रहती है जो कि इस मंथ टीटीएस रखेंगे और मे बी प्रोबेबिलिटी है कि नवंबर 15 के बाद, यानी आपका दशहरा दिवाली खत्म हो जाए उसके बाद रेगुलर क्लास रहेगी आपकी 15 से 18 दिन की। और हमारा टारगेट है 5 दिसंबर तक अपना सिलेबस को खत्म कर लें और आपका 18 दिसंबर से एग्जाम स्टार्ट हो जाएगा। टोटल हमारे 5 यूनिट हैं इसके अंदर और पाँचों यूनिट कवर करेंगे और एग्जाम में भी एक बार आपका एग्जाम भी 5 क्वेश्चंस पूछे जाएँगे। वो सारी चीजें मैंने बताई हुई है, फिर भी एक बार मैं एक अलग से सेपरेट वीडियो बना के दे दूँगा। तो मैं एक बार इसको अगर रिमाइंड करवाऊं इसको, तो सर हमारा चल क्या रहा है, दैट इज inventory चैप्टर का नाम है, यूनिट नंबर 2, 10 नंबर का आपके एग्जाम में सवाल पूछा जाएगा। और इन्वेंट्री स्टॉक को बोलते हैं, स्टॉक को मैनेज करना सीखना है। कौन मैनेज करेगा, एक गोडाउन होता है और एक कस्टमर होता है और एक मैन्युफैक्चरर होता है। तो गोडाउन वाला मैनेज करेगा और गोडाउन वाला क्या करेगा, एक रजिस्टर बनाएगा और उस रजिस्टर को क्या नाम देते हैं हम, स्टोर लेजर। और रजिस्टर को बनाने के काफी सारे तरीके हैं, या तो आप पीरियोडिकल कर सकते हो या फिर आप परपेचुअल कर सकते हो। अगर पीरियोडिकल है तो आप वीकली या मंथली बनाओगे, परपेचुअल है तो आप डेली बनाओगे। इसमें अगर मैं परपेचुअल की बात करूँ तो यहाँ पे 3 मेथड्स हैं आपके, LIFO, FIFO and weighted average. LIFO का मतलब नए वाला पहले माल इशू कर दो, फीफो का मतलब पुराने वाला पहले इशू करो, वेटेड में मिक्स करके करना है आपने।
मैंने एक लीफो से आपको फीफो से एक क्वेश्चंस करके दिखाया जिसमें पुराने वाला माल पहले बेचा। सबसे पहले तारीख को 100 क्वांटिटी आया तो 500, तो बैलेंस भी हमारे पास बच गया 500। फिर हमने 2 तारीख को 300 यूनिट लिया तो फिर हमारे पास दो टाइप के स्टॉक बच गए हैं, एक 100 यूनिट और एक 300 यूनिट। इसके बाद देखा जाए, इसके बाद तीसरे टाइम पे भी हमने खरीदा 2000 का। अब हमारे पास तीन टाइप के यूनिट हो गए हैं, तीनों ऊपर वाले भी हो गए और ये तो इतने यूनिट हो गए। अब हमने 4 तारीख को इशू कर दिया है, तो इशू कितने यूनिट किए हैं, 800 यूनिट मैंने यहाँ लिख दिया है। तो 800 यूनिट में क्योंकि ये फीफो है तो पहले ये वाला 100 बेचेंगे, फिर ये वाला 300 बेचेंगे। अब 400 और कम पड़ रहे हैं तो इसमें से 400 निकाल के हमने इसको बेचा है। रेट पे खासा ध्यान देना है। अब मेरे पास जो स्टॉक बचा ओनली 100 बचा है, वो किसमें से बचा है ओनली 100 सर? इस 500 में से ओनली बचा हुआ है। फाइव वन को क्या है, रिसीव 600 फाइव थ्री थाउजेंड रुपीज, ठीक है। अब बात करते हैं सर, हमने 600 यूनिट खरीद लिए तो ये एड ऑन होके टोटल इतना हो गया। अब हमने फिर से इशू किए 50। अब हमारे पास चैलेंज है सर, दो तरीके के यूनिट है, 50 इसमें से दे इसमें, क्योंकि फीफो चल रहा है तो इसमें से 50 दे दिया और इसका रेट 40 था। अब दो तरीके का 50 ये बचा हुआ है और 600 ये बचा हुआ है। लास्ट में मैंने 350 इशू किया है, जिसमें से 50 हमने पहले ये वाला ले लिया और इसमें से मैंने 300 ले लिया। अब मेरे पास नेट में 300 यूनिट बचा हुआ है। एग्जामिनर ने पूछा कि बताइए आपके पास क्लोजिंग स्टॉक कितने क्वांटिटी हैं, तो सर 300 क्वांटिटी हैं। किस रेट के हैं? सर 5 रुपए के रेट से हैं। कितने रुपए के हैं? सर 1500 रुपए के हैं। हम तीनों जवाब इजीली दे सकते हैं। देखो अंशिका, जो एसओएल का स्टडी मटेरियल मिला है खासकर अकाउंट्स, उसमें से इन्वेंट्री चैप्टर बहुत ही अच्छा दे रखा है, आप कर सकते हो। बाकी चैप्टर आपके सही से नहीं गिवन, उसमें इवन दो सिंगल एंट्री भी गिवन है जो कि सिलेबस का पार्ट नहीं है, तो बहुत सारे सिलेबस वो पुराने चलाए जा रहे हैं। अब नए वाले इस साल का मैं देखूँगा कि क्या मिला है स्टडी मटेरियल में, उसमें सिंगल एंट्री दे रखा है जो कि not a part of syllabus, और कुछ चैप्टर ऐसे भी डाल दिए हैं जो कि सिलेबस का पार्ट ही नहीं है, तब भी डाला हुआ है, तो उसको अभी आप इग्नोर करें। बुक आप ले लें जे आर मोंगा। अब देखिए मैं इसी को अगर मैं इमेजिन करना, आप अभी सीख नहीं रहे हो, बस इमेजिन करो, क्योंकि मैंने 2 से 3 दिन लिया है, एक दिन मैं फीफो करा दूँगा, एक दिन मैं लिफो फीफो दोनों हो जाएगा, एवरेज एक दिन में हो जाएगा। तो दिमाग से सोचते हैं कि अगर हमारा होता, अगर हमारा होता लीफो, तो मैं जो 800 यूनिट निकालता तो 500 ये वाला निकालता और 300 ये, और ये 100 जो बचता वो 5 रुपए वाला बचता। बस यही कॉन्सेप्ट हमें लीफो के अंदर फॉलो करना है, ठीक है ना। तो कुछ एक सवाल है, दैट इज देख लेते हैं ये किसकी बात कर रहा है, ये भी फीफो की बात कर रहा है और कहता है पीरियोडिक इन्वेंट्री। अभी पीरियोडिक नहीं करेंगे हम, सिर्फ अभी सीख रहे हैं कौन सा, परपेचुअल। तो इस सवाल को आपके बुक का पहला सवाल है, तो अंडर हम परपेचुअल सिस्टम इसको कर लेंगे। अब देखिए सबसे पहले ओपनिंग स्टॉक गिवन है सर, ओपनिंग स्टॉक कितने गिवन है, 1000 यूनिट 20 वाले। तो इस सवाल को कर ले क्या, इस सवाल को कर ले, 5-6 एंट्री, 1 2 3 4 5 6 एंट्री है। मैं थोड़ा सा, आप सभी के पास किताब हो तो आप देखिएगा, ठीक है। चलिए मुझे पिछला क्वेश्चंस का फॉर्मेट फॉलो करना पड़ेगा। चलिए इसको ठीक कर लेते हैं, हमें फॉर्मेट ही तो चाहिए, थोड़ा टाइम बच जाएगा और कुछ नहीं। चलिए सर इसी फॉर्मेट को मैंने कॉपी कर लिया थोड़ा टाइम बचाने के लिए, ऑल्दो और कोई रीज़न नहीं है, हम फटाफट से कर लेते हैं। और कौन से मेथड बोला गया है, अंडर फीफो, और हम फीफो कर रहे हैं। शायद ये आपको प्रॉपर विजुअल ना हो तो आप सभी बच्चे के पास किताब है, किताब में से देख सकते हैं। सर किताब का नाम क्या है, सर किताब का नाम जे आर मोंगा है और आपकी किताब का ही क्वेश्चन है ये। चलिए कहता है जनवरी 1 को ओपनिंग बैलेंस है, तो हम लिखेंगे यहाँ 1 1 और हमारा क्या है, बैलेंस है, तो अब ये भी ब्लैंक चला जाएगा, है ना। चलो एक कॉलम नीचे आ गया, कोई बात नहीं। कितने बैलेंस है ओपनिंग में, 1000 क्वांटिटी, कितने वाला, 20 वाला, मतलब 20,000, मतलब 20,000, ठीक है।
चलिए इसके बाद हम बात करते हैं फरवरी 10। कहता है परचेज किया यानी रिसीव, कितने क्वांटिटी रिसीव किए सर? 500। कितने वाला? 25। कितने हो गए? बारह पाँच सौ, दस, एक हजार और पाँच सौ, पच्चीस, नहीं नहीं बीस और पच्चीस, बीस हजार और बारह पाँच सौ, एक डन दो डन। तेरह तारीख को फिर चार सौ खरीद लिए बाईस में, फिर से रिसीव कितने? चार सौ बाईस, एटी एट हंड्रेड। तो अब मेरे पास बचे हजार, पाँच सौ और चार सौ। ये बाईस, ये पच्चीस, ये बीस, ये बीस हजार, ये बारह पाँच सौ और ये एटी एट हंड्रेड। थोड़ा स्पीड में कर रहे हैं लेकिन ठीक है, आसान सवाल है। अब मैंने बारह सौ यूनिट इशू करे, सोल्ड यानी इशू, कब किए मैंने? बीस को हमने इशू कर दिए, कितने? बारह सौ। तो सर बारह सौ यूनिट किया, फीफो है तो पहले हजार ये वाला निकालो और फिर दो सौ इसमें से निकालो, यानी पाँच सौ दो सौ इसमें से निकालो, तो कितने वाला? पच्चीस वाला। तो ये सर बीस हजार और पच्चीस पाँच हजार, पाँच हजार ही होंगे ना। चलिए अब बचे कितने? इसमें से बचे तीन सौ, इसमें से बचे चार सौ, ये पच्चीस यानी पिछहत्तर सौ और ये बाईस यानी अठासी सौ। बीस के बाद फिर छह अप्रैल को हमने पाँच सौ यूनिट बेच दिए, छह चार को। मैं डेट के आगे कई बार नहीं लिख रहा, दो मार्च था क्या? मार्च है ये, तीन है ये, डेट देख लेना एक बार, ठीक है। फिर से इशू किया, कितने इशू किए हमने? पाँच सौ। अब पाँच सौ कौन सा लेंगे हम सर? एक तो तीन सौ ये चला गया पच्चीस और दो सौ इसमें से चला गया, दैट इज बाईस, ये हो गया हमारा फोर्टी फोर। देख रहे हो कितना आसान है ये। और ये बचे कितने इसमें से, है ना। थोड़ा स्पीड में कर रहा हूं लेकिन आप देखिएगा बाद में, ठीक है। पेज नंबर क्या है, पेज नंबर क्या है बता दो किसी बच्चे को। टेन पॉइंट नाइन है पेज नंबर। ये चार सौ भी हो गए। आ, फिर बारह तारीख को मैंने चार सौ परचेज कर लिया, बारह तारीख को मैंने रिसीव कर लिया, कितने? चार सौ। किस रेट का? पच्चीस। तो कितने हो गए? दस हजार। तो दो सौ हो गए बाईस वाले और चार सौ हो गए पच्चीस वाले, दस हजार चौवालीस सौ।
दस हजार और चौवालीस सौ। इसके बाद क्या किया है, लास्ट तीस जून, तीस छः इशू कर दिया, कितने, पाँच सौ, तो दो सौ ये वाले और तीन सौ ये वाले, बाईस और पच्चीस, तो ये हो गया चौवालीस सौ और ये हो गए पिछहत्तर सौ, और बचे कितने, सौ पच्चीस, तो बच गए पच्चीस सौ। तो आप आंसर चेक कर सकते हो, आंसर में गिवन होगा। तो ये पूरा सवाल था सिंपल सा, और ऐसे ही क्वेश्चन पूछे जाएंगे आपसे एग्जाम में, ठीक है। तो हमने पीरियोडिक करा है, तो आज हमने एक मेथड खत्म कर लिया। दैट मेथड इज कौन सा हमारा, फीफो मेथड। अगली क्लास सैटरडे नहीं है, मैं सैटरडे यहाँ पे नहीं हूँ, मैं संडे लूंगा क्लास। संडे की टाइमिंग क्या रहेगी सर आपकी, संडे की टाइमिंग रहेगी आपकी साढ़े तीन बजे दिन में, ठीक है, साढ़े तीन बजे कॉलेज वगैरह सब हो जाएगा जिनका है, साढ़े तीन पौने चार बजे तक हम क्लास स्टार्ट करेंगे। कब, संडे। और संडे तो डाउट भी लेना है हमें फाइनल अकाउंट का, तो डाउट होगा तो डाउट ले लेंगे, अदरवाइज इसका फीफो भी कर लेंगे, ठीक है। तो चलिए सर, अब इसमें किसी का डाउट है तो आप पूछ सकते हैं, और जिनको नोट करना है इमेज क्लिक कर लीजिए एक बार, आपने पहले बेचना है, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर आपकी किताब का तीन, <clears throat> चलिए एक एक करके पढ़ते जाते हैं और करते जाते हैं। पहला कहता है ओपनिंग स्टॉक है हमारा दस रुपए वाला, और पहले देखिए क्वेश्चन हर किसी को विजुअल है, कमेंट में बता दीजिए फटाफट, क्या क्वेश्चन आपको विजुअल है सभी बच्चों को? क्वेश्चन विजुअल है? मुझे तो दिख रहा है यहाँ पे कि डिस्प्ले पे नजर आ रहा है। पवन, नेहा, निशा, बता दीजिए आपके क्वेश्चन आपको विजुअल है, और बुक होगा तो फिर तो दिक्कत ही नहीं है क्वेश्चन की, क्योंकि आपके पास क्वेश्चंस होंगे। यस, चलिए आइए। <clears throat> क्या कहता है, एक जनवरी को हमारे पास ओपनिंग स्टॉक है, तो हम फर्स्ट जैन को काम कर लें, एक जनवरी, एक एक को ओपनिंग स्टॉक। सर ये ब्लैंक हो जाएगा, है ना, ये भी सर ब्लैंक हो जाएगा। सर ओपनिंग में कितने हमारे पास, दो सौ यूनिट और दस रुपए वाले, तो मतलब कितने रुपए का सामान है हमारे पास, दो हजार, ये टोटल है। चलिए आगे कहता है दस जनवरी को मैंने परचेज कर लिया, तो दस जनवरी को आपने अगर परचेज किया है तो आप रिसिप्ट लिख सकते हैं, परचेज लिखा है तो आप परचेज भी लिख सकते हैं।
सर कितने यूनिट खरीदे आपने? 400 यूनिट खरीदे, और कितने वाले? 12। कितने रुपए के हो गए? 4800। सर अब हमारे पास दो प्रकार के स्टॉक, दो टाइप के हो गए, 200 और 400। ये 10 वाले, ये 12 वाले, ये 2000 और ये 4800। यहाँ कहता है विड्रॉल। विड्रॉल का मतलब है इशू करना, ठीक है। विड्रॉल का क्या मतलब है यहाँ पे? इशू करना। तो विड्रॉल कितने किए? 500। विड्रॉल का मतलब है इशू करना। किस डेट पे विड्रॉल किए हमने? फरवरी 12, यानी 12/2 को। तो आपका इशू करना लिख दो यहाँ पे सिंपल, ये ब्लैंक रह जाएगा। और आपने इशू कितने किए? 500। तो पहले 400 रुपए नए वाला जाएगा, क्योंकि लीफो का कंडीशन यही है कि नए वाला पहले बेच दो। तो 400 तो नए वाले में से चले जाएगा 12 वाला रेट, और 100 चला जाएगा पुराने वाला 10 वाला रेट। तो 4800 ये निकल गए और 1000 ये निकल गए। अब जो हमारे पास बचा 100 यूनिट बचा है मात्र, और वो भी 10 वाला, तो बच गए हमारे पास 1000। इसके बाद 16 तारीख को फिर खरीदारी कर ली हमने, 16/2 को आपने परचेज कर लिया, 16/3 को परचेज कर लिया, और 16/3 को परचेज करा 300 यूनिट, तो ये आ जाएगा 300, और कितने वाला? 11, तो कितने हो गए? 3300, ठीक है। इशू जो किया आपने नहीं किया तो ब्लैंक छोड़ दोगे। अब हमारे पास 100 यूनिट हो गए और 300 यूनिट हो गए, ये 10 वाले और ये 11 वाले, इसका कीमत 1000, इसका कीमत 3300, ठीक है। इसके बाद 19 तारीख को सेल कर दिया 200, तो 19/3 को हमने इशू कर दिए, कितने करें, कितने यूनिट बेचे? 200। तो 200 जब बेचे तो अब किसमें से जाएगा? 300 वाले में से जाएगा हमारा। तो 200 बेच दिए हमने, इस वाले में से जाएगा, क्योंकि लेटेस्ट तो यही है नए वाला। तो 11 के हिसाब से हो गए 2200 रुपए। अब हमारे पास 100 ये बच गए और 100 ये बच गए, ये बच गया 10 वाला, ये 11, इसकी कीमत 1000, इसकी कीमत 1100। समझ रहे हो बात को? चलिए इसके बाद कहता है 19 तारीख को सेल कर दिया, 19 को सेल हो गया। फिर 30 को हमने रिसिप्ट कर दिया, 30 को 30 जून, ये 19/5 है और ये 30/6 है। आपने क्या करा इस दिन? परचेज।
या रिसिप्ट कह लो। कितने यूनिट? सौ यूनिट। कितने वाले? पंद्रह, तो हो गए पंद्रह सौ। अब हमारे पास तीन तरीके का स्टॉक हो गया, सौ, सौ और सौ, ये दस, ग्यारह और पंद्रह, तो एक हजार, ग्यारह सौ और पंद्रह सौ। सवाल में यही बोला गया था, कहता है फॉलोइंग अप्लाइंग इन्वेंट्री, कहता है, कहता है कि कैलकुलेट कॉस्ट, <clears throat> कहता है calculate cost of good sold and ending the inventory. तो sir cost of good sold क्या होगा, इसका टोटल, इशू वाले का टोटल कर दो, तो ये हो जाएगा हमारा, चलिए। चलिए लिखते हैं, कॉस्ट ऑफ जो सामान आपने बेचा है उसका कीमत कितना है, तो इसका टोटल कर लेंगे सर। टोटल क्या आ रहा है बताइए, टोटल क्या आ रहा है? चलिए ऐसे लिख लेते हैं सर, अड़तालीस सौ एक हजार, अड़तालीस सौ एक हजार और बाईस सौ, आठ हजार, तो ये आ गया हमारा आठ हजार। सर क्लोजिंग इन्वेंट्री पूछा है, तो क्लोजिंग एंड में इन्वेंट्री क्या रह जाएगा सर, एक हजार प्लस ग्यारह सौ प्लस पंद्रह सौ यानी छत्तीस सौ। क्लोजिंग इन्वेंट्री इज छत्तीस सौ। तो लीजिए हमारा ये सवाल हो जाता है कंप्लीट। बताइए किसी को डाउट, बुक में आंसर दे रखा होगा, देख लो बुक में किस तरीके से आंसर दे रखा है। किसी बच्चे का डाउट है तो पूछे, नहीं तो हम अगले क्वेश्चन पे चलेंगे। दिखाओ दे रखा है, कैसे दिया, अलग से करा है उसमें, हम उसी में कर देंगे, कोई दिक्कत नहीं है। छत्तीस सौ और आठ हजार। पीरियोडिक वाला भी इसमें था क्या? नहीं, इसमें तो सिर्फ परपेचुअल है। बुक वालों ने अपनी मर्जी से पीरियोडिक निकाल दिया, पीरियोडिक तो बाद में करेंगे लास्ट में। किसी भी स्टूडेंट को डाउट क्लियर है, यस या नो में बताइए, आगे बढ़े ताकि हम। क्लियर है सबको? सिंपल क्वेश्चन। अब आ जाते हैं, ये कौन सा मेथड है? फीफो। ये होमवर्क में फिर से पहला क्वेश्चन आ गया, नहीं वेटेड एवरेज मेथड है ना ये। क्वेश्चन चार वेटेज, ये तो करना बनता है।
मतलब एक इलस्ट्रेशन वन को लेते हुए इन्होंने काफी सारे क्वेश्चन बोला कर लीजिए, आपका काम हो जाएगा। चलिए वेटेड एवरेज भी करेंगे, ये न्यू है हमारे सीखने के लिए। सर क्लोजिंग स्टॉक 3600 कैसे आया? 3600 क्लोजिंग स्टॉक इन सभी को ऐड करके आ गया, इन सभी को ऐड करके, इन तीनों को जो बच गए लास्ट में, ठीक है। चलिए फॉर्मेट में कोई चेंजेस नहीं है, चाहे क्वेश्चन कोई भी हो। आ जाइए अब, वो तो बहुत दूर चला गया। ओके ले आए इसे इधर, इधर रखते हैं इसे, ठीक है। चलिए चलिए, आपको क्वेश्चन दिख रहा है? बिल्कुल दिख रहा है, क्लियर, ठीक है। करें क्वेश्चन स्टार्ट। तो इलस्ट्रेशन नंबर वन को बेस मानते हुए कह रहा है आपका, वैसे है illustration number four weighted average. चलिए करते जाऊंगा, आपको क्लियर हो जाएगा। कहता है calculate ending of the inventory calculate करना है, सॉरी uh, यहाँ पे कहता है explain the weighted average method under a perpetual periodic. Periodic sir अभी नहीं करेंगे, लास्ट वाले क्वेश्चन में पीरियोडिक या इसी में करके दिखा देंगे, पीरियोडिक अगले वाले में करेंगे, छोड़ो। Ending inventory cost of goods sold एक जनवरी को, ध्यान देना, एक जनवरी को, एक एक को, एक एक को हमने, हमारे पास क्या कौन सा बैलेंस है, ओपनिंग। तो पहले की तरह बिल्कुल सेम सेम सेम। अब कितना बैलेंस है, हजार यूनिट यानी बीस हजार। हमने परचेज कर लिया फैब टेन को, तो फैब टेन यानी दस दो को परचेज कर लिया। कितने परचेज किए, पांच सौ। अब यहां कितने रुपए वाले, पच्चीस वाले, तो कितने हो जाएंगे, यानी बारह हजार पाँच सौ। अब यहाँ पे मेन कैच है देखना, अब हमारे पास जो स्टॉक है ना वेटेड में, हजार तो पहले ही थे, खरीद लिए कितने, पाँच सौ। तो अब यहाँ पे अलग अलग लिखने की जरूरत नहीं है, सीधा पंद्रह सौ लिखेंगे। पहला पॉइंट, पहला पॉइंट देखिए समझ में आया। यानी पहले क्या करते थे, अलग अलग यूनिट लिखते थे, लेकिन वेटेड एवरेज में क्या होगा, वो जोड़ देंगे पंद्रह सौ। अब दूसरी बात, दोनों प्राइस को भी ऐड कर दोगे, बीस हजार और बारह, तो कितने हो गए बत्तीस। हाँ, अब रेट इन दोनों को डिवाइड करके निकलेगा, तो रेट पता है कैसे निकलेगा इस केस में, पहले वाला रेट निकालता हूं, बाकी तो समझ में आ जाएगा। बत्तीस हजार पांच सौ डिवाइडेड बाय पंद्रह सौ, तो देखते हैं, तो रेट आ गया इक्कीस पॉइंट सिक्स सिक्स, ठीक है। तो इसमें कई बार ऐसा होगा दस पांच रुपए का फर्क भी आएगा, क्योंकि हम सारे पॉइंट्स को नहीं ले रहे हैं यहाँ पे, ठीक है। फिर से कहता है तेरह मार्च को चार सौ यूनिट खरीद लिया, ठीक है सर, तेरह मार्च को खरीदा, परचेज कितने, चार सौ, कितने रुपए वाले, बाईस वाले, तो कितने हो जाएंगे एटी एट हंड्रेड। अब देखो, अब हमारे पास पंद्रह सौ पहले थे, चार सौ और खरीदे, कितने हो जाएंगे उन्नीस सौ, और टोटल कितना हो गया सर, बत्तीस पांच सौ प्लस में अट्ठासी सौ, यानी इकतालीस तीन सौ। अब रेट इसको इससे डिवाइड कर दो, रेट आ गया इक्कीस पॉइंट सेवन थ्री, ठीक है। अब आपने बीस मार्च को बेच दिया है बारह सौ यूनिट, तो बीस मार्च को, बीस तीन को आपने इशू कर दिए, तो ये ब्लैंक रह गया। इशू कितने किए, बारह सौ। अब ये थोड़ा बेचने टाइम पे आसान हो गया, कोई टेंशन ही नहीं लेना। कितने रुपए में बेचना है, इक्कीस पॉइंट सेवेंटी थ्री, बेच दो इंटू में बारह सौ, ये आ गया दो सौ साठ छिहत्तर, ठीक है ना। रुपए दस रुपए बीस रुपए, यहां तक कि सौ रुपए का कई बार फर्क आ जाएगा। यहां कितने बच गए, बारह सौ निकल ही गए, तो सात सौ बचे ना, सात सौ इक्कीस पॉइंट सेवन थ्री, तो सात सौ इंटू में इक्कीस पॉइंट सेवन थ्री। अब यहाँ पे एक समस्या आएगी कि आपका, हम इसको ऐसा कर सकते हैं, वैसे तो मेरा आ गया पंद्रह दो सौ ग्यारह, आप ये भी लिख सकते हो पंद्रह दो सौ ग्यारह, ठीक है, लेकिन इन दोनों का जोड़ तो सेम इकतालीस तीन सौ होना चाहिए, जो बैठेगा नहीं, क्यों, पॉइंट की वजह से। या तो आप ऐसा कर सकते हो इकतालीस तीन सौ में से इतने निकल गए, बाकी बैलेंस यहाँ लिख दो, ताकि आगे आपका आसानी हो जाए, नहीं तो बाकी आप ऐसे भी कर दो तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा। क्लियर है सर, यहां तक बताइए क्लियर है? हम्म, छब्बीस वाला ये, हाँ बिल्कुल नहीं, बारह सौ को इक्कीस पॉइंट सेवन थ्री से मैंने यहाँ पे इन दोनों को मल्टीप्लाई किया है, ठीक है। चले आगे सर, फिर से सामान पाँच सौ बेच दिया है, कब? छह अप्रैल को, छह चार को इशू कर दिए, कितने? पाँच सौ। तो टेंशन ही नहीं लेना, इक्कीस पॉइंट सेवन थ्री से बिक जाएगा, तो इक्कीस पॉइंट सेवन थ्री, ये अठारह सॉरी दस आठ सौ पैंसठ, बाकी कितने बच गए सर? बाकी बच गए पाँच सौ निकलने के बाद दो सौ, इक्कीस पॉइंट सेवन थ्री, दो सौ इंटू इक्कीस पॉइंट सेवन, ये थोड़ा कैलकुलेटिव हो जाता है, लेकिन मेरा मानना है पिछले वाले से आसान है, इसमें ध्यान नहीं रखना कुछ भी आपको कि पहला कौन सा बिकेगा दूसरा कौन सा बिकेगा। फिर बारह मई को आपने खरीदारी कर ली, कितने? चार सौ। सर बारह मई, बारह चार को आपने परचेज कर लिया, परचेज कर लिए कितने? चार सौ। कितने रुपए का यूनिट? पच्चीस, यानी हो गए हमारे दस हजार। तो अब देखा जाए तो दो सौ और चार सौ हो गए टोटल कितने? छह सौ। और हमारा टोटल अमाउंट हो गया दस हजार प्लस में तिरतालीस सौ छियालीस, यानी चौदह हजार तीन सौ छियालीस। और डिवाइड कर दें अगर छह सौ से तो रेट आया तेईस रुपए इक्यानवे पैसे, तेईस रुपए इक्यानवे पैसे। अब बारह मार्च के बाद तीस जून को हमने क्या करा? बेच दिया। कब बेच दिया हमने? तीस जून को इशू कर दिया सर तीस जून को। अगर हमने तीस जून को बेच दिया है, कितने बेच दिए हैं तीस जून को? पाँच सौ बेच दिए। तो सिंपल सी बात है भैया, पाँच सौ किस रेट से जाएगा? तेईस पॉइंट इक्यानवे के, यानी जो पहले वाला रेट होता है उसी से बेचना है। तेईस पॉइंट नाइन वन इंटू पाँच सौ, यानी वन वन नाइन डबल फाइव, ठीक है। अब बचे कितने? सौ। कितने? तेईस पॉइंट इक्यानवे। कितने हो गए? तेईस सौ इक्यानवे। क्वेश्चन पूछता है एट द एंड आप क्लोजिंग इन्वेंट्री बताइए, तो क्लोजिंग होगा, सॉरी पहले बताइए कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड, तो कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड क्या होगा? कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड, साहब कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड तो हमें थोड़ा इधर रख लेना चाहिए इसको, और हमें सेल्स वाले का टोटल दिखा देना है ना, तो इस सभी का टोटल कर देंगे। तो दो सौ साठ छिहत्तर प्लस एक जीरो एट सिक्स फाइव प्लस ग्यारह नौ सौ पचपन, तो ये मेरे पास आ गया फोर एट एट नाइन सिक्स। और अपनी किताब में आप देखेंगे तो फर्क होगा पॉइंट की वजह से, और ज्यादा फर्क नहीं होगा।
अब क्लोजिंग स्टॉक में तो भैया क्लोजिंग स्टॉक तो एक ही अकेला है, तो तेईस सौ इक्यानवे आ गया। तो इसको हमें पीरियोडिक से भी करना है और हमें परपेचुअल से भी करना है। तो परपेचुअल से हो गया, पीरियोडिक भी कर ही लेते हैं, झंझट ही खत्म करते हैं पीरियोडिक करके। ठीक है, बताइए कोई डाउट क्या आ रहा है बुक में आंसर देखिए, कितने रुपए का फर्क आ रहा है। सर मुझे आज sol से रोल नंबर का मैसेज आया है, उसने बार कोड नहीं आया, फिर कैसे लॉगिन करूं? बार कोड बहुत बच्चों का नहीं आया ना अभी, क्या है? तो आदेश बोल रहे हैं कि लिंक आया हुआ है, लिंक पे क्लिक करके हो जाएगा, ऐसा बताया जा रहा है। इसे अलग-अलग करके सीओजीएस बता दो एक बार। सीओजीएस में क्या होता है, जो इशू वाले का टोटल होता है ना, देखो सीओजीएस क्या होता है बेसिकली, आप देखिए जो इशू वाले का टोटल है, ये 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 सबको टोटल करके सीओजीएस निकलता है, ये रहा। और क्लोजिंग स्टॉक क्या होता है, लास्ट वाले सेक्शन का टोटल कर दो, वो आता है क्लोज। नहीं हो रहा, थोड़ा वेट कर लीजिए, आ जाएगा और आपको फिर दोबारा हो जाएगा। करीब वन वीक का और वेट करना होगा आपको। सर सेल्स वाला ही टोटल क्यों किया? कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड का मतलब ही होता है कि जो सामान बेचा उसकी कॉस्टिंग कितनी है, तो जो सामान बेचा ये सारी कॉस्टिंग ही है, इसलिए सेल्स वाले का टोटल हमने कर दिया है। इसी को पीरियोडिक टर्म्स में करें, करें इसी को पीरियोडिक में। चलिए सेम क्वेश्चन को लेके चलते हैं हम कहां पे सर, पीरियोडिक में। तो सर पीरियोडिक में तो इसकी जरूरत नहीं है, किसकी बात कर रहे हैं सर? पीरियोडिक में इसकी जरूरत नहीं है। चलिए देखते हैं पीरियोडिक। पीरियोडिक बड़ा आसान है और जनरली एग्जाम में पूछा नहीं जाता ये पीरियोडिक वाला। अब आपको पता लग जाएगा क्यों नहीं पूछा जाता। सबसे पहले हम क्या करेंगे, जितने भी परचेज किए इकट्ठा लिख लेंगे। सबसे पहले हम परचेज लिख लेंगे।
सारे परचेज को हम एक साथ लिख लेंगे डेट वाइज, ठीक है। फिर उसके बाद हम क्या करेंगे, परचेज को लिखने के बाद एक साथ फिर बेच देंगे और यहाँ पे लिख लेते हैं इशू, फिर लिख लेंगे नीचे बैलेंस। तो देखिए परचेज के अंदर हमारे पास ओपनिंग स्टॉक था, कब था, एक एक दो हजार नहीं बताया तो एक एक कितने थे हमारे पास, हजार इंटू बीस। तो यहाँ पे लिख लेते हैं क्वांटिटी, रेट एंड टोटल, ठीक है। कितने कितने का खरीदा, हजार यूनिट बीस वाले, ठीक है, हजार यूनिट बीस वाले कितने हो गए, बीस हजार। इसके बाद फिर से खरीदा हमने कब, दस फरवरी, दस दो को। कितने यूनिट खरीदे, पाँच सौ यूनिट, कितने वाले, पच्चीस वाले, बारह हजार पाँच सौ। फिर उसके बाद हमने क्या किया, फिर से तेरह मार्च को खरीद लिया, कितने यूनिट, चार सौ यूनिट, कितने वाले, बाईस, यानी एटी एट हंड्रेड। फिर उसके बाद कब खरीदा हमने, मार्च के बाद बारह मई को, बारह पांच को खरीदा, कितने का खरीदा, चार सौ, कितने वाले, पच्चीस वाले, यानी कितने हो गए, दस हजार। इन सभी को टोटल करके एक एवरेज प्राइस निकाल लेंगे, इन सभी को टोटल करके एक एवरेज प्राइस निकाल लेंगे, यानी एक हजार प्लस पाँच सौ प्लस चार सौ प्लस चार सौ, यानी टोटल तेईस सौ यूनिट खरीद चुके हैं इस पूरे क्वेश्चन में। कितने रुपए का, बीस हजार, बारह पाँच सौ, एटी एट हंड्रेड और दस हजार, यानी इक्यावन हजार तीन सौ का। तो रेट आ जाएगा हमारा तेईस सौ डिवाइड करके बाईस रुपए तीस पैसे आ गए, ठीक है, बाईस रुपए। अब इशू जो किए हैं उसको लिख लेंगे। इशू में क्या क्या किए हैं, कब कब इशू किए हैं सर। पहला इशू है बीस मार्च को, बीस तीन को। कितने क्वांटिटी इशू किए हैं हमने, बारह सौ। उसके बाद फिर से हमने इशू किया है छह अप्रैल को, छह चार को। कितने क्वांटिटी इशू किए हैं सर, पाँच सौ, यानी इकट्ठा कर लेते हैं पहले हम, ठीक है। इसके बाद क्या करा है, तीस जून को, तीस छह को कितने, कितने, पाँच सौ। तो टोटल कितने हो गए सर, बाईस सौ। और सर बाईस सौ को इसी रेट पे बेच दो इकट्ठे।
फोर्टी नाइन, ठीक है। बैलेंस जो बच गया, बैलेंस जो बच गया वो कितने बचे सर? तेईस सौ में से बाईस सौ निकल गए तो बैलेंस कितने बचे? सौ। यही वाला बचा बाईस पॉइंट थ्री जीरो यानी बाईस सौ तीस। ये हो गया पीरियोडिक। तो पीरियोडिक जनरली एग्जाम में नहीं पूछा जाता, लेकिन है आसान। अब पूछा गया कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड, तो जितने का बेचा वो कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड। पूछा गया एंड ऑफ इन्वेंट्री, तो ये एंड ऑफ इन्वेंट्री हो गया हमारा। क्या परचेज का कर रखा है? हम्म, हाँ तो कोई दिक्कत नहीं है, आप मैंने तो यहाँ पे क्लियर बता दिया कैसे करना, और ऐसा कोई इसका फॉर्मेट नहीं है, आप रफली भी कर सकते हो, इसका कोई फॉर्मेट होता नहीं है। हाँ तो नीचे इसने डायरेक्ट कर दिया ना, क्या फर्क पड़ता है। ठीक है, हमने एक फॉर्मेट के अंदर प्रॉपर कर दिया है और इसका कोई फॉर्मेट है नहीं। ये लो, इतना ये हो गया और ये थोड़ा और सजा दिया, लो तीन पॉइंट हो गया। ये अलग अलग कर सकते हो, अलग टुकड़ा ये, अलग टुकड़ा ये, अलग टुकड़ा ये, ठीक है सर। इसका कोई फॉर्मेट नहीं, इसका कोई फॉर्मेट नहीं होता। अगर फीफो भी होता तो हम सारे जोड़ लेते और फिर उसके हिसाब से इकट्ठा कर लेते, लेकिन फीफो में क्या होता, हम ऐसे एवरेज वाला रेट नहीं निकालते, पहले ऐसे करके एक एक करके निकालते जाते हैं हम। यानी पहले रिसिप्ट परचेज वाला लिख लो और फिर बेचते टाइम पे इकट्ठा करके फीफो लिफो करते जाओ आप, ठीक है। तो ये हो गया हमारा कौन सा पीरियोडिक। कैलकुलेट गेन और प्रॉफिट। चलिए यहाँ पे आपको गेन और प्रॉफिट कैसे निकालना है, क्योंकि सेल्स जो कर रखा है उसका भी रेट गिवन है। कौन सा मेथड है? इसने लीफो से भी बोला, फीफो से भी बोला, और बोलता है कि यूजिंग ईच ऑल्टरनेटिव और वेटेड से भी बोला है। तो मैं इसको एक से करके दिखा देता हूं। अब बताइए लीफो से करके दिखाऊं या फीफो से या वेटेज से? आप जो भी बोलेंगे मैं उससे कर दूंगा। फिर आपने करना क्या है सर? फिर आपने कुछ नहीं करना, फिर आपने सिर्फ और सिर्फ उसको उसी के अकॉर्डिंग करते जाना है। आ जाइए, थोड़ा सा काम आसान हो जाता है, फॉर्मेट बनाने नहीं पड़ते इसमें।
ठीक है सर, ये टोटल है, ये क्वांटिटी है, ये रेट है, ये टोटल है। तो बताएं आप किससे किया जाए, आप बताइए फटाफट। वेटेड, लीफो, फीफो, वेटेड से। चलो मैं वेटेड से कर देता हूं, आपने बोला वेटेड से तो मैं वेटेड से कर देता हूं, ठीक है। और बाकी के आप कर लोगे लीफो और फीफो। सबसे पहले हमें गिवन है कि हमने बॉट किया है बारह हजार, कितने का, बीस रुपए का। कब खरीदा है मैंने, सितंबर वन को, एक नौ को मैंने परचेज किया है सर, परचेज किया है। कितने का परचेज किया है सर और कितने यूनिट, बारह सौ यूनिट। कितने वाला, बीस वाला। तो कितने हो गए, चौबीस हजार। सर ये आ गया हमारा बारह सौ बीस वाला, यानी चौबीस हजार, ठीक है। फिर हमने खरीद लिया चार सौ यूनिट चौबीस वाला। कब खरीदा सर, दस नौ को। कितने परचेज किए, चार सौ। कितने वाले, चौबीस वाले। तो कितने हो गए, नौ हजार छह सौ। अब टोटल कैसे करेंगे एवरेज में, ये बारह सौ और ये चार सौ कितने हो जाएंगे, सोलह सौ। अब ये सोलह सौ जो हो गए, अब इसका रेट टोटल कर देंगे, कैसे करेंगे टोटल, चौबीस हजार प्लस छियानवे सौ यानी तैंतीस हजार छह सौ। अब कुछ बच्चे पूछ सोच सकते हैं सर ये कैसे आ रहा है, तो एक इसको मैं इसके साथ ऐड कर रहा हूं, ठीक है, इसके साथ मैं ऐड कर रहा हूं। अब रेट निकलेगा सोलह सौ, ये आ गया इक्कीस रुपए, एग्जैक्ट ठीक ठाक रेट आ गया इक्कीस रुपए। फिर आगे कहता है कि बारह सौ यूनिट बेच दिए, लेकिन मजे की बात इसमें कितने रुपए में बेचा ये भी कह रखा है। और पिछले सवाल में देखोगे कितने का बेचा ये नहीं कहता, सिर्फ बोलता इतने बेच दिए। तो यहाँ पे जितने का बेचा है वो नहीं लिखना आपने, आपने इशू जितने पे कर रखा है, जो कॉस्ट आया वो बेचने का लास्ट में टोटल करेंगे। तो सर आपने कितने यूनिट इशू कर दिए, चार सौ। कब कर दिए चार सौ सर, बारह तारीख को। तो बारह नौ को इशू कितने, ये तो नहीं रहेगा, चार सौ। किस रेट का, इक्कीस रुपए। इक्कीस का बेचना है, तीस का मत बेच देना। तो एटी फोर हंड्रेड, ठीक है, समझ में आ रहा है। यानी हमें इशू तो प्राइस चाहिए ही नहीं, वो सिर्फ प्रॉफिट निकालने के लिए प्राइस चाहिए होगा। बचे कितने हमारे पास, सोलह सौ, चार सौ चले ही गए, तो बारह सौ बचे इक्कीस वाले, तो बारह सौ पच्चीस दो सौ, ठीक है। आगे चलो, सितंबर के बाद हमारा आ जाता है चौदह सितंबर को हमने फिर खरीद लिया छह सौ। चौदह सितंबर को हमने परचेज कर लिया, कितने कर लिए? छह सौ। कितने रुपए का? तीस रुपए का, तो यानी अठारह हजार। अब हो गए बारह और छह अठारह सौ, और अठारह और पच्चीस दो सौ, अठारह हजार प्लस पच्चीस दो सौ, ये हो गया तिरतालीस दो सौ। रेट आ गया डिवाइडेड बाय अठारह सौ, चौबीस रुपए का रेट आ गया, ठीक है। इसके बाद फिर सोलह तारीख को इशू कर दिए आठ सौ। सोलह तारीख को हमने इशू कर दिए, कितने कर दिए हमने? आठ सौ। किस रेट के जाएंगे? चौबीस इंटू में आठ सौ। क्वेश्चन वाला रेट हम नहीं लेंगे, ठीक है। इसके बाद अठारह में से आठ सौ चले गए तो हजार इंटू चौबीस यानी चौबीस हजार, ठीक है। चलिए फिर खरीद लिया बीस सितंबर को छह सौ, तो बीस सितंबर को हमने खरीद लिए परचेज कितने सर? छह सौ। किस भाव के खरीदे हमने? चालीस, तो छह चौके चौबीस हजार। अब देखा जाए तो हमारा कितने बन गए? हजार और छह सोलह सौ। रेट कितना आ गया? ये अड़तालीस हजार का हो गया, तो अड़तालीस हजार डिवाइडेड बाय सोलह सौ, रेट निकल के आया तीस रुपए का। फिर हमने पच्चीस तारीख को बेच दिए सात सौ यूनिट। पच्चीस तारीख को हमने बेच दिए यानी इशू कर दिए, कितने हमने बेच दिए? सात सौ। किस रेट के बिकेंगे? तीस। कितने के बिकेंगे? इक्कीस हजार। बचे कितने? ग्यारह सौ। किस रेट के? तीस। तो कितने आ जाएंगे? तैंतीस हजार। ये तो हो गया। तो पहला पॉइंट आप बताइए हमें alternative gross profit during the September. तो सबसे पहले हमें cost of goods, gross profit क्या होता है? Gross profit is equal to sales minus में सी ओ जी एस यानी कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड। ये आप बहुत पहले से सीखते आए, ग्यारहवीं में भी सीखा है आपने, बारहवीं में भी कई बार रेशो वाले चैप्टर के अंदर किया होगा, ठीक है। तो ये होता है। सर सेल्स कैसे आएगा? चलिए सेल्स लिख लेते हैं। सर सेल्स हमने किया कितने? चार सौ यूनिट। सर इस चार सौ यूनिट को जो सवाल कहता है बेचने को तीस रुपए से, फिर सेल्स किया हमने आठ सौ, जो सवाल कहता है बेचने को चालीस के हिसाब से, फिर सेल्स कितने किए हमने? सात सौ, सवाल कहता है बेचने को पचास के हिसाब से, तो टोटल सेलिंग वैल्यू आ जाएगी। तो टोटल सेलिंग वैल्यू कैसे आ जाएगी? चार सौ इंटू में तीस, बारह हजार, बत्तीस हजार और पैंतीस हजार। तो टोटल सेल आ गया बारह हजार, बत्तीस हजार, पैंतीस हजार, सेवेंटी नाइन थाउजेंड।
और कॉस्ट कैसे निकालते हैं, इसका टोटल करके, तो कॉस्ट कैसे आ जाएगा सर, 8400, उन्नीस दो सौ, इक्कीस हजार, कॉस्ट आ गया सर अड़तालीस हजार छह सौ। तो क्या हमें सेल भी पता चल गया, हमें कॉस्ट भी पता चल गया, क्या प्रॉफिट नहीं निकाल पाएंगे? निकल जाएगा। तो सिंपल सी बात है, प्रॉफिट निकलेगा हमारा, प्रॉफिट निकलेगा हमारा 79 माइनस में अड़तालीस छह सौ माइनस में ये आ गया तीस चार सौ का, तीस चार सौ का, चेक कर लीजिए आप, ठीक है, क्लियर है। मैंने किस मेथड से कर दिया आपका, मैंने वेटेड मेथड से कर दिया है। वेटेड के बाद आपने फीफो से ऐसे ही करना है, लीफो से ऐसे ही करना है, हो जाएगा ये भी। चलिए 6 है पीरियोडिक inventory सिस्टम, फीफो से भी, लीफो से भी, वेटेड से भी, ये होमवर्क में दिया जाएगा आपको। होमवर्क क्यों दिया सर होमवर्क में, आपको पता ही अभी हमने किया है, तो एक क्वेश्चन होमवर्क में दे देंगे, ज्यादा सवाल है नहीं। इसके अंदर last in first out basis और वेटेड एवरेज कैलकुलेट। अब जब कभी भी आपको बोला ना जाए कि कौन सा मेथड है, तो आप हमेशा परपेचुअल inventory सिस्टम फॉलो करोगे, ठीक है। कुछ भी नहीं बोला जाए, जैसे इस सवाल में मेरे हिसाब से कहीं बोला नहीं गया, तो हम कौन सा मेथड फॉलो करें, परपेचुअल। तो ये भी क्या रहेगा आपका, हाँ ये भी क्या रहेगा आपका होमवर्क। आठवां क्वेश्चन, ये मैं कराऊंगा, इसको नहीं करना, ये मैं कराऊंगा। नौवां क्वेश्चन सर, ये भी रहेगा आपका होमवर्क, अभी काफी सारे होमवर्क मिल जाएंगे इसमें। दसवां क्वेश्चन सर, ये भी रहेगा आपका होमवर्क, बहुत आसान चैप्टर है ये। ये भी सर क्या रहने वाला है, होमवर्क। सर ये भी, चलिए ये मैं बता दूंगा। इसमें थोड़ा सा बैलेंस शीट वगैरह दे दिया, सेल्स दे दिया, जनरल कॉस्ट दे दिया, प्रॉफिट दे दिया, पूछता है FIFO method, weighted average method से वैल्यूएशन निकालना है, ये मैं बता दूंगा। बारह, दो क्वेश्चन हो गए मेरे बताने वाले। ये भी क्या रहेगा आपका होमवर्क फीफो के हिसाब से। सर ये भी क्या रहेगा आपका, हाँ कैरिज इनवर्ड, ये मैं करा दूंगा, इसको रहने देंगे, जो मैं कराऊंगा कुछ कॉन्सेप्ट बता के मैं करा दूंगा।
ये भी मैं कराऊंगा। इसके अंदर क्या आ गया हमारा, इशू रिटर्न आ गया, इशू रिटर्न आ गया। ये क्या रहेगा सर, होमवर्क। मैं पहले एक बार होमवर्क के चेक कर लूं, एक मिनट आते हैं। ये भी रहेगा होमवर्क, आज होमवर्क ही होमवर्क है आपके लिए। ये भी होमवर्क सर, ये भी होमवर्क, ये मैं कराऊंगा। इसमें नॉर्मल लॉस आ गया, ठीक है, ये मैं कराऊंगा। आप भी नोट करते जाएं, ऑनर्स प्रोग्राम में बिल्कुल सेम क्वेश्चन है, अलग नहीं होगा। ये भी होमवर्क। चलिए आप बताएं कौन सा पूछ रहे हो। डैमेज स्टॉक कहाँ दे रखा है? अच्छा रिटर्न है, इसमें रिटर्न है, ये भी रहने दीजिए, रहने दीजिए, ये हो जाएगा। क्या ये सारे क्वेश्चन आप होमवर्क में कर लेंगे? हो जाएगा, टिक कर लीजिए। जितने बच्चे लाइव हैं वो भी टिक कर लें। कृष्णा, आदेश, पवन, जिया, जितने भी बच्चे हैं लाइव में वो सभी कर लें इसे नोट होमवर्क में। <laughs> देखते हैं क्वेश्चन कहता है इसको हमें परपेचुअल से नहीं करना, इसको हमें पीरियोडिक इन्वेंट्री सिस्टम से करके दिखाना है। सर किससे करके दिखाना है? पीरियोडिक। क्वेश्चन नंबर सिक्स है। अ कंपनी के पास कुछ परचेज ऑफ रॉ मटेरियल इक्कीस में दे रखे हैं, तो ये आपको सारी डिटेल परचेज का है। While preparing the final account, जब हम फाइनल अकाउंट प्रिपेयर कर रहे थे दिसंबर में, द कंपनी हैड तेरह सौ KG of raw material in godown, मतलब जितना भी खरीदा उसमें से तेरह सौ किलो हमारे पास बच गए हैं। Calculate the value of raw material, cost of sales, दोनों तीनों मेथड से करना है। पहले चलो हम फीफो कर लेते हैं। कौन सा कर लेते हैं? फीफो। हमें तीन चीजों की आवश्यकता होगी इसमें। एक तो हम इशू वाली डिटेल लिखेंगे, सॉरी पहले हम लिखेंगे रिसिप्ट वाली, फिर हम लिखेंगे कौन सा, और फिर हम लिखेंगे सर बैलेंस। तो सवाल खुद ही कह रहा है बैलेंस कितने हैं, तेरह सौ। ठीक है, अब हम इशू को देख लेते हैं। बार बार हमने खरीदा गया है जैन दो को, दो एक को, क्वांटिटी, रेट, टोटल।
चलिए सर दो एक को कितने खरीदे हमने? आठ सौ, कितने में? बासठ। इसके बाद अट्ठाईस दो, वॉइस तो आ रही है। इसके बाद अट्ठाईस दो नहीं सॉरी छब्बीस दो, कितने का खरीदा छब्बीस दो को? बारह सौ, कितने रुपए? फिफ्टी सेवन। इसके बाद तेरह चार, बताते जाइए आप, पच्चीस सौ फिफ्टी नाइन। इसके बाद दस जुलाई, दस छ तीन हजार छप्पन। इसके बाद अठारह नौ पंद्रह सौ साठ। इसके बाद उनतीस ग्यारह एक हजार पैंसठ। ठीक है, यही रहा कहानी। चलिए सर अब इसको मल्टीप्लाई करके टोटल कर लेते हैं, एक बार हम मल्टीप्लाई कर लेते हैं तो कितने हो गए ये फोर्टी नाइन, ये
One one six eight thousand ninety thousand
one six eight,
ninety thousand sixty five thousand.
ठीक है। अब हम कर कौन सा रहे हैं? FIFO, first in first out, यानी पुराने वाला पहले बेचेंगे उसके बाद वाला बाद में बेचेंगे। तो वेरी सिंपल। चलिए देखिए हमें कितने यूनिट, अब टोटल यूनिट देख लेते हैं भैया है कितने, तो टोटल यूनिट कर लेते हैं, हमारे पास थे कितने, तो आठ सौ, बारह सौ, पच्चीस सौ, तीन हजार, पंद्रह सौ, हजार, सर दस हजार है, है ना। अब दस हजार की टोटल कीमत कितनी है वो भी देख लेते हैं। फाइव एटी एट फाइव हंड्रेड, आप क्रॉस वेरीफाई भी कर लीजिएगा, ठीक है। अब फीफो के अंदर देखा जाए तो दस हजार में से बचे कितने हैं, क्वेश्चन खुद कह रहा है हमारे पास लास्ट में बचा कितना है, हमने खरीदे थे दस हजार जिसमें से बचे तेरह सौ, तो बाकी कहाँ गए, इशू कर दिए होंगे। तो दस हजार माइनस में तेरह सौ दैट इज एटी सेवन हमने इशू किए होंगे। फीफो के हिसाब से एटी सेवन निकालते जाओ अब आप, ठीक है ना। एटी सेवन निकालेंगे तो पहले कितना निकलेगा, आठ सौ बासठ, एटी सेवन चाहिए हमें, तो पहले हमने आठ सौ निकाल लिया और सेवेंटी नाइन चाहिए, अब फिर बारह सौ निकाल लिया, फिर माइनस कर देते हैं बारह सौ भी निकाल लिया, अब सड़सठ सौ और चाहिए, फिर पच्चीस सौ निकाल लिया, फिर माइनस कर दो, पच्चीस सौ निकाल लिया, बयालीस सौ और चाहिए, फिर तीन हजार निकाल लिया, तीन हजार निकाल लिया, माइनस तीन हजार, और बारह सौ चाहिए तो बारह सौ किससे निकलेगा, पंद्रह सौ से, तो पंद्रह सौ, सॉरी बारह सौ निकलेगा ना, बारह सौ, तो ये निकलेगा कैसे, साठ। अब टोटल कर लीजिए, आठ सौ सेम आ जाएगा ना, उनचास छः सौ, ये गलत कर दिया क्या, वन सिक्सटी एट, ठीक है, बारह सौ इंटू साठ, बहत्तर हजार। क्लोजिंग वाला थोड़ा सा नीचे ले जाते हैं हम, एक कर देंगे, एवरेज का तो वैसे ही हो जाना है। आ जाओ नीचे भाई, चलो अब इसका टोटल अगर हमसे कोई पूछता है तो हम बता सकते हैं इजीली। टोटल उनचास छः सौ अड़सठ चार सौ एक सैंतालीस पाँच सौ एक अड़सठ और बहत्तर हजार, ये आ गया पचास पैंसठ सौ। पहला क्वेश्चन पूछता है बताइए क्लोजिंग स्टॉक की वैल्यू और cost of sales. Cost of sales तो निकल गया। अब क्लोजिंग स्टॉक तेरह सौ है तो तेरह सौ जो होगा कौन सा होगा सर, तेरह सौ इसमें से बचे होंगे तीन सौ और इसमें से हजार, ऐसे बना होगा ये। तो सर तीन सौ बचे होंगे हमारे साठ वाले और हजार बचे होंगे हमारे पैंसठ वाले, तो अठारह हजार प्लस पैंसठ हजार, इनको जोड़ दीजिए, अठारह हजार प्लस पैंसठ हजार, that is eighty three thousand. Check कर लीजिए बुक में आप क्लोजिंग, ठीक है। अगर वही चीज बोला होता कैसे वेटेड वाला, तो देखो वेटेड वाला मैं कर सकता हूं, यहां से रेट निकालते हैं और इकट्ठा हम एटी सेवन हंड्रेड निकाल लेते हैं। चलो वेटेड वाला भी कर देता हूं मैं। तो वेटेड वाला है होता हमारा सर दस हजार की कीमत है फाइव एटी एट फाइव हंड्रेड, तो रेट जो आएगा निकल के डिवाइड करके five eighty eight five hundred divided by ten thousand यानी अट्ठावन पॉइंट एट फाइव। आपने इशू कितने कर दिए इसमें से एटी सेवन, इसके अंदर तो कुछ नहीं देखना, fifty eight point eight five, eighty seven hundred, तो ये लो ये आ गया हमारा इक्यावन इक्यावन नाइन नाइन फाइव। और अगर आप बैलेंस की बात करो तो ये भी ऐसे ही निकलेगा, तेरह सौ इंटू में fifty eight point eight five, ये आ गया देखो आपका, चेक करो छिहत्तर पाँच सौ पाँच, ये किसका आ गया आंसर, वेटेड का। अब फीफो वाला लिफो वाला तो हो ही जाएगा, ठीक है, क्लियर है। बस दो छोटे छोटे से कॉन्सेप्ट बताने हैं, उसको देख लेते हैं। आपने ये क्वेश्चन प्रैक्टिस कर लिया होगा, इसको तो चलो देख लेंगे अभी। ये होमवर्क में दिया था सभी, जिसको होमवर्क में दिया था अगेन मैं रहने देता हूँ होमवर्क में, मैं इसमें ज़्यादा पूछ, पूछ नहीं रहा कि क्या करना है और या फिर क्या नहीं करना है। इसको क्यों छोड़ दिया था भाई मैंने, इसमें रिटर्न तो दिख नहीं रहा। ठीक है, रिटर्न वाला एक कर लेते हैं तो ये भी होमवर्क में चला जाएगा। इसको कर लेना आप, इसको दोबारा, आ, इसको होमवर्क में दे देते हैं हम। और इसके अंदर ये जो दे रखा है इसका कोई रोल ऐसा नहीं होता कि क्या करना है, इसका कोई भी रोल नहीं है, इस बात का ध्यान रखिएगा, इसका कोई रोल नहीं है, सिंपली हो जाएगा, ठीक है। आपको सिंपल परचेज करा है, हजार इंटू में पंद्रह करना है और ये इतना, और सिंपल क्वेश्चन बन जाएगा ये। नहीं, इस हजार का कोई नहीं, कैरेज इनवर्ड है हजार रुपए का, उसका कोई लेना देना नहीं है, हमें तो सिर्फ स्टॉक का करना होता है, खर्चे वगैरह नहीं जोड़ने हमें इसके अंदर, ठीक है। चलिए इसके बाद आ जाते हैं, ये हमारा था रिटर्न वाला। कितने क्वेश्चन एंट्री है, दो चार छः आठ दस बारह। चलिए ये क्वेश्चन कर लेते हैं और करने के बाद हमारा फिर इसको हटा देते हैं, इसको फिर हमें छोटा करना पड़ेगा, है ना। ये फिर से कॉपी करते हैं।
चलिए ये हमने क्वेश्चन तैयार कर लिया है और इसी को करते हैं। आपको विजुअल होगा पूरा, जिसके पास बुक है वो बुक में से इजीली देख सकते हैं। यही क्वेश्चन करना है, सिर्फ इसलिए कर रहे हैं क्योंकि इसके अंदर रिटर्न वाली बात है, अदरवाइज करने की कोई जरूरत नहीं है। इसके अंदर बड़े सारे ये लिखे हुए हैं एम आर जी आर, तो एम आर और जी आर का कोई काम नहीं होता है। एम आर का मतलब होता है मटेरियल रिसीट नंबर, जी आर होता है हमारा गुड्स रिसीट नंबर। जैसे किसी भी आप बिल लेते हो तो उसके ऊपर एक नंबर लिखा होता है, तो उस नंबर का हमें इसके अंदर कुछ भी नहीं करना, हमें बस वही क्वांटिटी, अमाउंट और टोटल के ऊपर पूरा काम करना है, ठीक है। तो सबसे पहले बोलता है स्टोर लेजर फीफो के हिसाब से बनाना है। चलो पहले से फीफो लिखा हुआ है, ढाई सौ हमारे पास पहले बैलेंस बचा हुआ है जनवरी एक को, तो सर जनवरी एक को हमारे पास बैलेंस है, तो blank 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 ढाई सौ, और कितने वाला ढाई सौ है हमारा, दस वाला, तो पच्चीस सौ। उसके बाद हमने इशू कर दिए पचास यूनिट, तो बताएगा तो है नहीं इशू में कब करा हमने इशू, डेट बताना, तो इशू कर दिए कितने यूनिट करें पचास, तो सर पचास दस वाले ही किए होंगे, पाँच सौ बचे कितने, दो सौ दस वाले दो हजार, ये भी हो गया, ये भी हो गया। अब आ जाते हैं रिसीव आठ सौ यूनिट करे हैं ग्यारह रुपए के भाव से। अब ये जीआर नंबर का कोई मतलब नहीं है, जीआर नंबर कोई नहीं है, कितने रुपए से करे हैं ग्यारह से, आठ सौ रिसीव किए हैं। कब करे हैं सर हमने, छह एक को, छह एक को परचेज या रिसीव कह लो। कितने करे हैं आठ सौ, किस हिसाब से ग्यारह सौ से, ग्यारह से, तो कितने हो गए अट्ठासी सौ। अब हमारे पास दो तरीके के यूनिट हो गए, एक दो सौ एक आठ सौ, ये दस वाला, ये ग्यारह वाला, ये अट्ठासी सौ और ये दो हजार, ठीक है। इसके बाद इशू कर दिए हमने तीन सौ यूनिट, किस डेट पे, सात एक को हमने इशू कर दिए। कितने इशू कर दिए हमने तीन सौ यूनिट। तो भैया दो सौ तो कौन सा मेथड है फीफो, तो पुराने वाला पहले तो दो सौ तो ये चला गया होगा दस वाला, और सौ चला गया होगा हमारा ग्यारह, तो दो हजार और ग्यारह सौ। हमारे पास बचे हैं सात सौ और वो भी ग्यारह रुपए के हिसाब से, तो सतहत्तर सौ। क्लियर है। उसके बाद रिटर्न टू वेंडर, वेंडर कौन होता है जिससे हम सामान खरीदते हैं। तो जब कभी भी हम रिटर्न करेंगे ना, तो सिंपल सी बात है, हमारे गोडाउन से बताओ सामान क्या होगा। वेंडर कौन होता है जिससे सामान खरीदते हैं, सेलर। तो जब कभी भी हम रिटर्न करेंगे तो हमारे गोडाउन से सामान क्या होगा, जैसे मान लो ये मेरा गोडाउन है, तो अब जब भी रिटर्न करेंगे तो गोडाउन से मान लेते हैं ये हमारा शोरूम था, ये शोरूम है हमारा और इधर हमारा कोई फैक्ट्री जहाँ से माल लेते हैं, तो जब भी रिटर्न करेंगे तो ये हमारा वेंडर कहलाएगा, है ना। तो रिटर्न करेंगे तो हमारे पास से तो सामान निकल के ही जाएगा। तो जब कभी भी रिटर्न होगा दैट इज सिंपल, आपको इशू के नाम से ही करना है उसको, ठीक है ना। उसको किस कैटेगरी में रखोगे, इशू, क्योंकि आपके गोडाउन में से सामान जब जा रहा होता है तो उसको इशू बोलते हैं, आ रहा होता है तो रिसीट बोलते हैं। अब कहता है जो हमने करा है ना वो जीआर नंबर तेरह वाला करा है, यानी सर ये वाला रिटर्न हुआ है आपका जीआर नंबर तेरह वाला। तो हम यहाँ पे सबसे पहले डेट कौन सा है हमारा, आठ तारीख, आठ एक को हम यहाँ पे करेंगे रिटर्न। अब जीआर नंबर तेरह, जीआर नंबर तेरह आठ सौ, और हमारे पास स्टॉक भी यही बचा हुआ है तो इसी में से निकल जाएगा। कितने यूनिट रिटर्न कर दिए हमने, बीस यूनिट ग्यारह के हिसाब से, ग्यारह दूनी दो सौ बीस। अब जो बचा हमारे पास कितने बचे, छह सौ अस्सी इंटू में ग्यारह। तो बस ये फर्क था, इसलिए हमने बोला था एक क्लास और ले लेंगे ताकि आप कुछ क्वेश्चन प्रैक्टिस करोगे तो आपको आइडिया हो जाएगा, नहीं तो मैं कल ही करा देता इसको। इसके बाद फिर 300 यूनिट बारह रुपए वाले रिसीव कर लिए आपने, किस तारीख को रिसीव करे, बारह तारीख को सर रिसीव कर लिए 300 यूनिट बारह रुपए, तो बारह छत्तीस सौ। अब बच गए आपके पास छह सौ अस्सी ग्यारह वाले और तीन सौ बारह वाले, तो छत्तीस सौ और चौहत्तर सौ अस्सी। इसके बाद फिर से इशू कर दिया तीन सौ बीस। कब करे सर आपने इशू, पंद्रह तारीख को, पंद्रह को आपने कर दिया इशू। कितने कर दिए, तीन सौ बीस। तीन सौ बीस में सारा इसी में से चला जाएगा ग्यारह के भाव से ही, तीन सौ बीस इंटू में ग्यारह, तो ये आ जाएगा पैंतीस सौ बीस। यहाँ कितने बच गए सर, छह सौ अस्सी में से तीन सौ बीस चले गए तो तीन सौ साठ ग्यारह वाले और तीन सौ बच गए बारह वाले, यानी छत्तीस सौ और इंटू ग्यारह यानी उनतालीस सौ साठ। यहाँ तक समझ में आ रहा है सभी को, यहाँ तक क्लियर है? गुड इवनिंग, ओके। चलिए अठारह तारीख को सौ यूनिट फिर से हमने रिसीव कर लिया बारह रुपए के भाव से। अठारह एक को हमने रिसीव कर लिया इस भाव से, सौ यूनिट बारह के भाव से। तो सिंपल सी बात है, सौ यूनिट बारह, बारह सौ। अब हमारे पास तीन टाइप के यूनिट हो गए, तीन सौ साठ, तीन सौ और सौ, ग्यारह, बारह और ये भी बारह, बारह सौ, छत्तीस सौ, उनतालीस सौ साठ। इसको थोड़ा ऊपर ले जाते हैं।
ठीक है, ये मुझे टेढ़ा लग रहा है लेकिन वहां सीधा बता, चलो। इसके बाद अगली एंट्री 20 तारीख को फिर से हमने क्या करा, इशू कर दिए 120 यूनिट। तो 20 एक को हमने इशू कर दिए। सर कितने इशू कर दिए, 120। तो किससे जाएगा 120, 11 वाला जाएगा। तो 120 इंटू में 11, तो आ गए हमारे 1320। अब तीन तरीके के बच गए सर, 120 माइनस 360, 240, 300 और 100, 11 12 12। आप इन दोनों को मर्ज भी कर सकते हो ऑल्दो, क्योंकि दोनों का रेट क्या है हमारा सेम है, तो कर सकते हो, अदरवाइज नहीं भी करोगे तो चलेगा। इंटू में 11, 2640, 3600 और 1200। चलिए इसके बाद आगे देखते हैं। रिटर्न टू वेंडर 40 यूनिट 77 नंबर वाला, यानी इसमें से हमने 77 वाले कर दिए रिटर्न। अब हमने कब किया है, किस तारीख को, 23 एक को रिटर्न कर दिया 40 यूनिट। तो 40 यूनिट किस वाला? अब आपको एक बात यह भी देखना है कि अगर आपके पास जो हम रिटर्न कर रहे हैं 77 नंबर जीआर वाला अगर आपके पास पड़ा हुआ है तो, तो रिटर्न कर दोगे। अगर मान लो बाय चांस वो आपके पास है ही नहीं, तो आपके पास जो ये पड़ा हुआ है इसी रेट से रिटर्न करोगे, चाहे मेथड लग रहा हो लीफो, चाहे मेथड लग रहा हो फी-, फीफो। तो हमारे पास तो चलो खैर पड़ा हुआ है 12 रुपए वाला, तो अब देखो मैं किससे रिटर्न करूंगा, 12 से। यहां पे हमने लीफो और फीफो को कंप्लाई नहीं किया, क्योंकि हमने जो लिया था उसके हिसाब से हमने क्या करा, रिटर्न कर दिया। 40 इंटू में 12 दैट इज 480। अब हमारे पास बचा 240, 11 वाला 300, 12 वाला 100। और ऑल्दो यहाँ पे ये भी हो सकता था कि मैं जो 40 माइनस करूं इससे कर दूं और नोट दे दूंगा कि हम फीफो को प्रॉपर तरीके से फॉलो कर रहे हैं, यही वाला माल रिटर्न हो गया है। अगर हमारे पास गुड्स पड़ा हुआ है तो वही लेके चलेंगे। ओहो हो, चलिए।
दो सौ चालीस ग्यारह, ये तो बारह वाला है ना, ये बचे हमारे कितने, चालीस तो निकल ही गए, ये हम रिटर्न कर रहे हैं ना, हाँ चालीस में से कितने बचेंगे ये, साठ, बारह, तो दो सौ चालीस इंटू में ग्यारह, ये आ जाएगा छब्बीस सौ चालीस, ये आ जाएगा छत्तीस सौ, और ये आ गया साठ इंटू में बारह, सात सौ बीस। तेईस तारीख को रिसीव कर लिया हमने दस रुपये पच्चीस पैसे में। फ्रेट ऑन परचेज का कोई मतलब नहीं बनता है हमारा, जी आर छियानवे की बात कर रहा है, इसका कोई मतलब नहीं है। इशू कर दिया, दो एंट्री और रहता है, थोड़ा एडजस्ट कर देते हैं और ऊपर ले जाके हम इसको, ठीक है ना, सिर्फ दो एंट्री करना है, फिर लास्ट में आंसर चेक करना। चलिए सर, हमने फिर क्या कर लिया, कितनी तारीख को, छब्बीस को क्या करा, रिसीव, छब्बीस एक को रिसीव कर लिया। कितने यूनिट, दो सौ। क्या रेट का, दस रुपये पच्चीस पैसे, तो टेन पॉइंट टू फाइव इंटू में दो सौ, सर दो हज़ार पचास का। अब हमारे पास हो गए दो सौ चालीस, हमारे पास हो गए तीन सौ, हमारे पास हो गए साठ और हमारे पास हो गए दो सौ। ये ग्यारह, ये बारह, ये बारह और ये टेन पॉइंट टू फाइव, ये आ गया दो हज़ार पचास, ये आ गया सात सौ बीस और ये आ गया छत्तीस सौ और ये आ गया छब्बीस सौ चालीस। फ्रेट का ऐसा कोई काम है नहीं जैसे अभी बताया था। अब इशू कर देते हैं। इशू कितने कर दिया आपने, ढाई सौ यूनिट कर दिया आपने, ढाई सौ। तो किस तारीख को है, तीस एक को इशू कर दिए। सिंपल सी बात है। अब ढाई सौ कौन सा जाएगा, दो सौ चालीस ये वाला और दस इसमें से आ जाएगा, तो ये आ गया छब्बीस सौ चालीस और ये आ गया हमारा बारह सौ। अब बचे कितने हमारे, दो सौ नब्बे इसमें से बच गए, साठ ये है, दो सौ ये है। टोटल देखा जाए तो बारह रुपये, बारह रुपये और दस रुपये पच्चीस पैसे। चलो टोटल कर ले सर, बस इसे टोटल करना है, इंटू में बारह, बाकी तो करा करा है, चौंतीस सौ अस्सी और ये बच जाएगा हमारा साठ इंटू में बारह, सात सौ बीस और ये बन गया हमारा दो सौ इंटू में टेन पॉइंट टू फाइव, बीस पचास। टोटल कर लेते हैं इसका क्या आता है, सात सौ बीस प्लस में चौंतीस सौ अस्सी। बुक में चेक करिए बासठ सौ पचास का हमारे पास है, ठीक है। क्लोजिंग स्टॉक क्वेश्चन में क्या पूछा था पता नहीं, ऊपर दे रखा है।
चेक करिए, फ्रेट का कोई यूज नहीं करना। कौन सा एक ही मेथड था या दो तीन मेथड है, दिखाओ एक बार। पेज नंबर क्या है बताओ, दिखाना है। ये लो बुक लो, ये लो। क्वेश्चन नंबर है कौन सा, पंद्रह ही है, ढाई सौ और दो सौ। हमारे पास कितना बचा हुआ है? नहीं, पचास, तीन सौ। चलिए देखिए, बीस, तीन सौ बीस, तीन सौ बीस, ठीक है। उन्होंने क्या कर रखा है आंसर में देखोगे तो मैं वही देख रहा था, ये साठ और दो सौ नब्बे को इकट्ठा कर दिया उन्होंने, जो मैं कह रहा था। तीन सौ पचास, आप ऐसे अलग अलग ही करिएगा और बाकी दो सौ अलग दिखाया। रेट सबका यही आ रहा होगा, देखो बासठ पचास टोटल आ रहा है उनका, क्या टोटल करा है? नहीं करा। तो ये हमारा आंसर था इसका। तो इसमें हमने रिटर्न का देखा। सेम ऐसे कई बार क्वेश्चन में आपने क्या देखा, लॉस बाय फायर, ये एबनॉर्मल लॉस। तो लॉस बाय फायर की वजह से बताओ हमारे पास से सामान क्या होगा, आ जाएगा या निकल जाएगा? तो उसको भी हमें एज एन इशू मान के कर देंगे। जैसे कि क्वेश्चन है हमारे पास कौन सा sir, loss by fire, loss by fire ये रहा। तो सौ यूनिट आपने लॉस बाय फायर हुआ है तो सौ यूनिट को एज पर लीफो होगा तो लीफो के हिसाब से निकाल देना इशू में, और फीफो है तो फीफो के हिसाब से आपको निकालना है। तो इसको एज अ आपको क्या मानना है, इशू मान के आगे कंटिन्यू करना है। क्लियर है बताइए, कोई दिक्कत? एक मिनट आगे बढ़ते जाते हैं। पहले ये भी होमवर्क में था और मेरे लिए, और कौन सा एक ये भी मैंने बोला था नॉर्मल लॉस, इसको भी क्या मान के करोगे, इशू मान के लेस कर दोगे आप, ठीक है। तो जो क्वेश्चन मैंने लगाया था वो देख लेते हैं, बस यही था। अब बताओ कौन से में डाउट है, नंबर। हम्म, वन जीरो टू नहीं, टेन पॉइंट टू फाइव है। कौन सा नीचे फ्रेट, ये
One
ये वन वन थ्री तो मैंने इशू कर तो दिया ढाई सौ, दो सौ चालीस ग्यारह वाले, दस बारह रुपए वाले। रेट कभी इशू का देते हैं? एमआरपी नहीं है वो, वो मटेरियल रिसीट नंबर है, ठीक है ना, वो नंबर दे रखा है, ठीक है। तो अब आपके सारे, हाँ फ्रेट का कृ-, कृष्णा कोई काम नहीं है। अब आपके इसके सारे के सारे क्वेश्चंस हो जाएंगे, इससे ऊपर कुछ भी नहीं पूछा जाएगा। जो बच्चे एसओएल वाले हैं, एसओएल के स्टडी मटेरियल में भी दे रखा है, आप करना चाहते हो तो कर सकते हो। कल क्लास रखेंगे हम कितने बजे? सेम टाइम शाम को सात बजे। और कल सात बजे क्लास या सवा सात बजे रखते हैं, पंद्रह मिनट लेट रखेंगे क्योंकि फिर एक इससे पहले क्लास छुट्टी होते होते टाइम लग जाता है। तो सवा सात बजे हम स्टार्ट करेंगे कल क्लास। और क्या रखने वाले हैं क्लास के अंदर सर? क्लास के अंदर हम डेप्रीशिएशन चैप्टर स्टार्ट कर लेंगे, ठीक है, एक न्यू चैप्टर डेप्रीशिएशन के बाद फिर उसके बाद जो स्टडी प्लान है उससे रिलेटेड मैंने आज वीडियो सभी को पोस्ट कर दिया है कि किस हिसाब से कौन सा चैप्टर हमें पहले करना चाहिए, ठीक है। चलिए मिलते हैं फिर हम नेक्स्ट क्लास में। किसी का कोई डाउट है तो बताइए।